हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, 2024 के लिए जो सामाजिक विज्ञान का पेपर वायरल हुआ है, यहाँ पे इसका संपूर्ण हल देखने वाले हैं। साथ में आप सभी को मानचित्र से संबंधित सामाजिक विज्ञान के जो प्रश्न पूछा जाता है वो सभी भी आपको साथ में हल कराएंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। यही पेपर आपके 7 मार्च को, जो आपको बोर्ड के एग्ज़ाम होने वाला है 7 मार्च को, जिसमें सामाजिक विज्ञान का पेपर आने वाला है और यही पेपर सेम टू सेम आएगा। तो इस पेपर का संपूर्ण हल देख के आप बोर्ड के एग्ज़ाम देने जाइएगा। फ्रेंड्स देखिए, आपका सेट जो है EY है, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका जो पेपर मिलता है, यहाँ पे आपको अनुक्रमांक लिखना होता है और इसके नीचे अपना नाम लिख दीजिएगा, ठीक है। देखिए आप सामाजिक विज्ञान का जब पेपर मिलेगा तो इस पेपर को हल करने के लिए आपको समय जो मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का संपूर्ण समय मिलता है और जो पूर्णांक रहेगा टोटल 70 नंबर का रहेगा, 70 नंबर का रहेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप जो पेपर हल कराएंगे इसके बारे में अपना विचार और जो सहमति है आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि आप इस पेपर के बारे में क्या कहना चाहते हैं। देखिए इसके कुछ निर्देश यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। इस निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा। प्रत्येक पेपर में आपको निर्देश के बारे में बताते रहते हैं, तो आप निर्देश अभी तक सब जान गए होंगे। एक बार इस निर्देश को आप देख लीजिएगा, ठीक है, सभी निर्देश को। चलिए हम सीधे अब क्या करते हैं कि आपको जो प्रश्न हल कराने वाले सीधे प्रश्न को दिखाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो इंस्ट्रक्शन है वही इंग्लिश में लिखा है, ठीक है। आपको यहाँ पे इससे कोई मतलब है नहीं। यहाँ पे चलिए हम देखते हैं खंड अ, ठीक है। देखिए खंड अ में क्या है, टोटल आपको 20 बहुविकल्पी प्रश्न है, ठीक है। टोटल 20 नंबर का रहेगा। साथ में 50 नंबर का आपका क्या रहेगा, वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, ठीक है, 50 नंबर का। और देखिए यहाँ पे क्या है कि इसके जो निर्देश दिए गए हैं, तो इस निर्देश में क्या है कि बहुविकल्पी प्रश्न है जिसे OMR sheet पे आपको करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसका पहला जवाब क्या है। देखिए यहाँ पे पहला प्रश्न आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा 1804 के नेपोलियन कोड में नहीं जोड़ा गया था, ठीक है। ये प्रश्न है, इसका ऑप्शन आपके सामने है, जन्म से प्राप्त विशेष अधिकार, सामंती व्यवस्था का अंत, संपत्ति का अधिकार, कानून के समक्ष समानता, ठीक है। टोटल कितने नंबर का है, 1 नंबर का है। देखिए ये जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न है इसे OMR sheet पे ही आप सभी को हल करना है। तो इस प्रश्न का देखिए आपका सही जवाब क्या होगा कि जन्म से प्राप्त विशेष अधिकार। तो ये जो जन्म से प्राप्त जो विशेष अधिकार है 1804 के नेपोलियन कोड में नहीं जोड़ा गया था ना। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अब देखिए इसी प्रश्न को आप इंग्लिश में दिया है तो इंग्लिश वाले जो भाग है इसको आपको छोड़ देना है, सिर्फ हिंदी वाला करना है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है। जितने भी प्रश्न है संपूर्ण पेपर हल कराएंगे और वीडियो साथ में पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या है आपका, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? ऑप्शन है 1679, 1779 और 1789, 1779, 89 है। ठीक है, ये 89 है। देखिए यहाँ पे फ्रांस की क्रांति कब हुई थी फ्रेंड्स, तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, तो इसको आप याद रखिएगा, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, तो डी वाला ऑप्शन सही है। यहाँ पे दूसरा, यहाँ पे देखिए तीसरा नंबर का सवाल, यहाँ पे देखिए क्या है कि 1861 में एकीकृत इटली का सम्राट किसे घोषित किया गया? ठीक है, ऑप्शन है इमैनुअल द्वितीय को, जूसेपे मेत्सिनी या विलियम प्रथम, जूसेप गैरिबाल्डी को। ठीक है, तो देखिए इसका सही जवाब आपका क्या होगा कि 1861 के में एकीकृत इटली का सम्राट जो घोषित किया गया था इमैनुअल द्वितीय को घोषित किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। अगला देखिए चौथा नंबर का सवाल, देखिए चौथा का क्या है आपका कि बेल्जियम कहाँ स्थित है। आपको बताना है कि जो बेल्जियम है कहाँ पे स्थित है। ठीक है, देखिए यहाँ पे ऑप्शन है कि जो बेल्जियम है आपका अफ्रीका में है, एशिया में है, ऑस्ट्रेलिया में है या यूरोप में है। तो बेल्जियम आपका जो है यूरोप देश में स्थित है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला नंबर पांचवा नंबर के यहाँ ध्यान दीजिएगा कि 1929 में आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण क्या था। ठीक है, आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण क्या था? तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कृषि क्षेत्र में अधिक उत्पाद जो था 1929 में आर्थिक महामंदी का मुख्य कारण था। ठीक है, अगला नंबर चलिए देखते हैं। यहाँ पे छठवां नंबर का ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए छठवां नंबर का प्रश्न क्या है आपका कि अफ्रीका में रिंडर पेस्ट क्या था ना। अफ्रीका में रिंडर पेस्ट क्या था? एक जानवर था, एक घटना था, एक खेल था या एक बीमारी था। ठीक है, तो देखिए अफ्रीका में जो रिंडर पेस्ट था एक प्रकार की बीमारी था। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या है, सही है आपका। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि अगला नंबर का सवाल आपका क्या है। पूरे प्रश्न को आप देखिए फ्रेंड्स। ठीक है, देखिए सातवां नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य सूची का विषय है, यानी राज्य सूची का विषय कौन सा है ये बताना आपको। जैसे यहाँ पे देखिए मुद्रा, विदेशी कार्य, बैंकिंग या व्यापार। ठीक है, यहाँ पे देखिए जो राज्य सूची से संबंधित आपका है व्यापार आता है। तो राज्य सूची के अंतर्गत कौन आता है, तो व्यापार। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा।
यहाँ पे 8वां नंबर का सवाल देखिए, ध्यान दीजिएगा कि निम्नलिखित में से संघात्मक शासन कहाँ नहीं है, यानी कि आपको बताना है कि संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं है। भारत में, श्रीलंका में, बेल्जियम में या संयुक्त राज्य अमेरिका में। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपका कहाँ पे नहीं है, तो देखिए संघात्मक जो शासन है आपका बेल्जियम में नहीं है। तो कहाँ पे नहीं है, तो बेल्जियम में आपका संघात्मक शासन नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आठवां क्या है, सी वाला ऑप्शन करेक्ट है आपका। चलिए 9वां नंबर का सवाल देखते हैं। यहाँ पे 9वां नंबर ध्यान दीजिएगा आप, क्या है 9वां नंबर का सवाल कि निम्नलिखित में से किसका संबंध लोकतंत्र से नहीं है। ठीक है, लोकतंत्र से संबंधित कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन है स्वतंत्र और विपक्ष निर्वाचन, उत्तरदायी शासन, कानून के समक्ष समानता, बहुसंख्यकों का शासन। यहाँ पे किसके बारे में पूछा है, लोकतंत्र से संबंधित नहीं है। ठीक है, यहाँ लोकतंत्र से जो संबंधित नहीं उसी के बारे में आपको बताना है। देखिए इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा लोकतंत्र से संबंधित नहीं है तो वह है बहुसंख्यकों का शासन। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी वाला ऑप्शन, डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। ठीक है, अब यहाँ पे 10वां नंबर का देखिए, 10वां नंबर का सवाल क्या है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सी संघात्मक शासन की विशेषता नहीं है। यानी यहाँ पे आप क्या देखिए, इस प्रश्न में पूछा था लोकतंत्र से संबंधित नहीं है, यहाँ बताना है संघात्मक शासन की विशेषता नहीं है। ऑप्शन है शक्तियों का वितरण, शक्तियों का केंद्रीकरण, सर्वोच्च न्यायपालिका या कठोर संविधान। तो संघात्मक शासन की विशेषता जो है कठोर संविधान नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि अगला नंबर का सवाल क्या है आपका। ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, अगला नंबर का सवाल आपका 11 नंबर का क्या है। ठीक है, देखिए यहाँ पे 11 नंबर के ध्यान दीजिएगा। ठीक है, देखिए क्या है कि कपास की खेती के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है। कपास की खेती के लिए बताना, तो देखिए लाल मिट्टी होगा या लेटराइट या काली मिट्टी या जलोढ़ मिट्टी। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, फसल का नाम कपास, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होता है, तो कपास की खेती के लिए आपकी काली मिट्टी सबसे उपयुक्त होता है। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अब देखिए 12वां नंबर का, कर्तन एवं दहन कृषि, इसको झूम के कृषि के नाम से भी जाना जाता है। तो कर्तन या दहन कृषि जो है उसे झूम के कृषि के नाम से जाना जाता है। तो निम्नलिखित में से किस राज्य में अपनाई जाती है? यहाँ पे देखिए ऑप्शन दिया है राजस्थान में, उत्तर प्रदेश या मिजोरम या उत्तराखंड में। तो देखिए जो झूम के कृषि होती है कहाँ पे होती है, तो मिजोरम में होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। ठीक है, यहाँ पे इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला नंबर देखिए 13वां नंबर का ध्यान दीजिएगा, 13 नंबर का सवाल क्या है आपका देखिए पूछा है कि निम्नलिखित खनिजों में से कौन सा एक आधारभूत खनिज है। आधारभूत खनिज कौन सा है? देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, आधारभूत पूछा है। अभ्रक, इसके अलावा मैग्नीज, लौह अयस्क या तांबा। तो जो आधारभूत खनिज है वह आपका लौह अयस्क है, ठीक है। कौन सा है? लौह अयस्क। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। 14 नंबर का देखिए यहाँ पे क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है। ऊर्जा का परंपरागत स्रोत बताना है कि जो परंपरा से चली आ रही है। देखिए कोयला, पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा या ज्वारीय ऊर्जा। तो परंपरागत ऊर्जा जैसे कोयला हुआ, पेट्रोल हुआ, ये परंपरा से पहले जमाने से ही चली आ रही है ऊर्जा का स्रोत। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपका 15 नंबर का सवाल क्या है, ध्यान दीजिएगा 15 नंबर का कि निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग, ठीक है, बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है ना। बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में कौन प्रयोग करता है? ऑप्शन है कागज, लौह एवं इस्पात, एल्युमिनियम, सीमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे बॉक्साइट का क्या बताना है, बॉक्साइट का बताना है ना कच्चे माल के रूप में। तो बॉक्साइट का अयस्क क्या होता है? एल्युमिनियम, यानी एल्युमिनियम का अयस्क बॉक्साइट होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगला नंबर का सवाल ध्यान दीजिएगा क्या है आपका, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे आप 16 नंबर का सवाल देखिए, 15 नंबर का हो चुका है, 16 नंबर का ध्यान दीजिए, ठीक है। देखिए 16 नंबर का सवाल क्या है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा एक विकसित देश है। विकसित देश यहाँ पे बताना, ध्यान दीजिएगा, विकसित पूछा है, विकासशील नहीं विकसित पूछा है ना। देखिए ऑप्शन है भारत होगा, ब्राजील होगा, या फ्रांस होगा, या इसके अलावा आप देखिए यहाँ पे क्या है, बांग्लादेश। तो यहाँ पे विकसित देश पूछा है ऑप्शन है, तो विकसित देश जो है आपका क्या है, फ्रांस जो है एक विकसित देश के अंतर्गत आता है, जबकि भारत हुआ, ब्राजील हुआ, बांग्लादेश हुआ, ये विकासशील होते हैं। कैसा देश है? विकासशील ना। तो विकसित और विकासशील में अंतर है, विकासशील देश है, ठीक है। ये विकसित क्या है, फ्रांस है। अगला देखिए 17वां नंबर का सवाल आपका क्या है, ध्यान दीजिएगा, किसी देश के विकास को निर्धारित करने का आधार है। यहाँ से किसी देश के विकास को निर्धारित करने का आधार क्या है? स्वास्थ्य एवं शिक्षा का स्तर को देखा जाता है, प्रति व्यक्ति आय को, या व्यक्ति की साक्षरता स्तर, या इनमें से सभी। तो देखिए इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा। किसी देश के विकास को निर्धारित करने का आधार क्या है कि वहाँ के जो व्यक्ति हैं कितने स्वस्थ और कितने शिक्षित हैं, और प्रति व्यक्ति आय को साथ में देखा जाता है, व्यक्तियों की साक्षरता दर को भी देखा जाता है, ठीक है। अगले नंबर 18वां नंबर का सवाल देखते हैं कि 18 नंबर का आपके लिए सवाल क्या है। देखिए यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण क्षेत्र के विकास का लक्ष्य है, ठीक है। ग्रामीण क्षेत्र के विकास का लक्ष्य क्या देखा जाता है? नियमित कार्य, ठीक है, या इसके अलावा उपज की उचित कीमत, या बेहतर मजदूरी, या इनमें से सभी, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका क्या हो जाएगा, तो ग्रामीण क्षेत्र के विकास का लक्ष्य को जो निर्धारित करता है वो नियमित कार्य को, उपज की उचित कीमत, बेहतर मजदूरी, ये सभी होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा।
यहाँ पे 19 नंबर का सवाल देखिए, 19वां क्या आपका है कि निम्नलिखित में से किसको कृषि एवं सहायक क्षेत्र भी कहते हैं। यहाँ पे आपको कृषि का सहायक क्षेत्र कौन सा है? ऑप्शन है प्रारंभिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र या तृतीय क्षेत्र या चतुर्थ क्षेत्र। तो कृषि का सहायक क्षेत्र कौन सा होता है? द्वितीय, प्रथम क्षेत्र होता है, प्रारंभिक क्षेत्र होता है। कौन होता है? प्राथमिक क्षेत्र। यानी प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत क्या आता है? आपका कृषि आता है। इसको याद रखिए ना, कृषि किसके अंतर्गत आता है? तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल क्या है, 20वां नंबर का, ध्यान दीजिए यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस वर्ष में उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया? ठीक है, ऑप्शन है 1976, 1996, 1986 या 1966। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा कि किस वर्ष में उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम पारित किया गया था? तो 1986 में पारित किया गया था। तो इस प्रश्न का क्या हो जाएगा आपका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे 20 बहुविकल्पी टोटल प्रश्न आपसे 2024 के बोर्ड के एग्जाम में आएगा और यही सब प्रश्न आप पढ़ के जाइए, इन्हीं में से आएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ से खंड ब स्टार्ट होता है। ठीक है, खंड ब में टोटल 50 नंबर का क्या रहेगा आपका वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, जिसमें से 10 नंबर का आपका मानचित्र वाले सभी सवाल रहेंगे। आपको देखिए यहाँ पे जितने भी दीर्घ उत्तरीय वर्णनात्मक प्रश्न फर्स्ट है सभी प्रश्न बता देते हैं, इसका आंसर आप देख लीजिएगा। साथ में आपको जो मानचित्र से संबंधित इसमें सवाल पूछा जाता है आपको मानचित्र पे भर के समझाने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको वर्णनात्मक प्रश्न कौन सा है आप पहले उस प्रश्नों को देख लीजिए और इसे एक जगह लिख के इस प्रश्नों का आंसर आप लिख के इसे तैयार कर लीजिए। यहाँ पे सिर्फ इसके प्रश्न को बताएंगे कि ये प्रश्न क्या है, आपको कैसे कैसे प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं और कितने कितने नंबर के आएंगे। ठीक है, देखिए ये प्रश्न आप ध्यान दीजिएगा, प्रौद्योगिकी ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को किस प्रकार बढ़ावा दिया है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। टोटल कितने नंबर का रहेगा? 4 नंबर का ये प्रश्न है। अथवा में देखिए इस प्रश्न को भी साथ में तैयार कर लीजिएगा, प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाले आर्थिक महामंदी का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा, टोटल 4 नंबर का। अगला देखिए प्रश्न क्या है, दूसरा नंबर का ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे क्या है आपका, देखिए भारत में संघीय शासन की किन्हीं दो विशेषताओं का विवेचना कीजिए, टोटल 4 नंबर का प्रश्न है। अथवा हम देख लीजिए, सत्ता की साझेदारी क्यों आवश्यक है, व्याख्या कीजिए, टोटल 4 नंबर का। चलिए अब अगले नंबर के प्रश्नों को आपको बता देते हैं, फिर इसके बाद मानचित्र वाले जो सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा जाता है उसको आपको हल कराते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देख लीजिए सभी प्रश्नों के एक बार।
देखिए क्या है कि भारत में भूमि उपयोग के प्रमुख प्रारूपों की विवेचना कीजिए। टोटल 4 नंबर का प्रश्न रहता है। या इसके अलावा संसाधन नियोजन की आवश्यकता क्यों पड़ती है, इस हेतु कोई 3 उपाय सुझाइए। टोटल 4 नंबर का। इसके अलावा देखिए चौथा नंबर का आपका प्रश्न क्या है कि आर्थिक गतिविधियों को रोजगार की परिस्थितियों के आधार पर कैसे वर्गीकृत की जाती है। टोटल 4 नंबर का। इसके अलावा देखिए राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार राष्ट्रीय ग्राम रोजगार गारंटी अधिनियम जो 2005 पर एक संक्षिप्त टिप्पणी आपको लिखना, टोटल 4 नंबर का। ये प्रश्न आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए वर्णनात्मक सेकंड चलता है, इसमें क्या करना है कि जो उत्तर आपको लिखना है टोटल 150 शब्दों में लिखना है। या टोटल 6-6 नंबर का प्रश्न रहेंगे ना, इसके आगे जितने भी प्रश्न है 6-6 नंबर का है। यहाँ पे पांचवा नंबर का सवाल देखिए अब क्या है कि नेपोलियन कौन था, उसके सुधार क्या थे, उसके सुधारों का क्या प्रभाव पड़ा। टोटल 6 नंबर का ये प्रश्न था, ठीक है। इस प्रश्न को आप तैयार कर लीजिए। अथवा हम देखिए क्या है, सविनय अवज्ञा आंदोलन का क्या अर्थ है, इसे क्यों चलाया गया, इसके प्रभाव क्या पड़े थे। टोटल 6 नंबर के प्रश्न थे। तो इस प्रश्नों को सभी को तैयार कर लीजिए, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा ना। देखिए अब अगला प्रश्न देखते हैं छठवां नंबर का, फिर इसके बाद मानचित्र वाले जो सवाल है आपको हल कराते हैं। पहले सभी प्रश्नों को आपको बता देते हैं। देखिए छठवां नंबर का क्या है कि भारत में कभी कभी चुनाव जातियों पर ही निर्भर करते हैं, क्यों? इस स्थिति से छुटकारा पाने के क्या सुझाव है, इस टोटल 6 नंबर का। अथवा में देखिए लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था अन्य शासन व्यवस्थाओं से बेहतर है, कारणों का स्पष्ट कीजिए। टोटल 6 नंबर का। अब देखिए सातवां नंबर का सवाल क्या है आपका, यहाँ ध्यान दीजिएगा सातवां नंबर का, किसी अर्थव्यवस्था में कृषि का क्या महत्व है समझाइए। 6 नंबर का प्रश्न है। अथवा में देखिए चावल की खेती हेतु उपयुक्त भौगोलिक दशाओं की विवेचना कीजिए तथा भारत में किन 3 प्रमुख उत्पादन क्षेत्रों का उल्लेख कीजिए। टोटल 6 नंबर का। अब देखिए आठवां नंबर का आपका प्रश्न क्या है, वैश्वीकरण किसे कहते हैं, वैश्वीकरण को संभव बनाने वाली कारकों की विवेचना कीजिए। 6 नंबर का यह भी है। अथवा में उपभोक्ता के अधिकारों से आप क्या समझते हैं, उपभोक्ता सुरक्षा अधिनियम 1986 की उपयोग की भी विवेचना कीजिए। टोटल 6 नंबर का। देखिए जितने भी प्रश्न आपके दीर्घ उत्तरी में फर्स्ट और सेकंड भाग थे सभी आपको बताएं। इन प्रश्नों को एक जगह लिख के इसका तैयारी पूरा प्रॉपर ढंग से कर लीजिए, ठीक है। अब चलिए मानचित्र से संबंधित जो आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों को देखते हैं कि आपको मानचित्र से संबंधित कैसे प्रश्न आते हैं और इससे पूरा डिटेल में आपको मानचित्र पे भर के पूरा बताने वाले हैं, ठीक है। देखिए आपके सामने मानचित्र है, इस मानचित्र पे इस प्रश्न को पूरा एकदम डिटेल से समझाने वाले हैं आपको, ठीक है।
देखिए क्या है कि मानचित्र संबंधित प्रश्न आपको इसमें दो भाग है, 9A और 9B मानचित्र से संबंधित प्रश्न रहेंगे और टोटल ये बोर्ड के एग्जाम में 10 नंबर का मानचित्र से संबंधित प्रश्न आते हैं। ठीक है, 9A में 5 नंबर का रहेगा और 9B में 5 नंबर का, दो पार्ट है, दोनों पार्ट को करना है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, 9A है, जब भी मानचित्र के सवाल को हल कीजिएगा इसके निर्देश को जरूर आप पढ़ लीजिएगा बोर्ड के एग्जाम में। ठीक है, निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में इस डॉट चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाइए। सही नाम तथा सही अंकन के लिए 1/2 1/2 अंक निर्धारित किया गया है। ठीक है, यानी सही नाम लिखते हैं तो उसके लिए आपको 1/2 नंबर मिलेगा और सही अंकन मानचित्र पर करते हैं उसके लिए 1/2 अंक मिलेगा। इस प्रकार से देखा जाए तो एक प्रश्न के लिए टोटल 1 नंबर रहेगा। देखिए पहला नंबर का सवाल है, इसको कैसे आप बोर्ड के एग्जाम में करेंगे देखिए बताते हैं। वह स्थान जहां 1927 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। ठीक है, देखिए ये प्रश्न आपको कई बार करवा भी दिए हैं, अभी जल्दी मानचित्र से संबंधित आपको प्रश्न करवाए थे तो बताए थे। ठीक है, देखिए वह स्थान जहाँ 1927 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था तो कहाँ पे हुआ था? मद्रास में। कहाँ पे हुआ था? मद्रास। और मद्रास पड़ता कहाँ पे? सिर्फ आपको मद्रास ही लिखना है, लेकिन साथ में आपको बता दें कि पड़ता कहाँ पे, जिससे मानचित्र भरने में आसानी हो। ठीक है, वह स्थान जहाँ 1927 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कहाँ पे हुआ था? तो मद्रास में, और ये मद्रास पड़ता है आपका चेन्नई में। अब देखिए इसको मानचित्र पे आपको कैसे भरना है। देखिए ये आपका मानचित्र है। अब मानचित्र में देखिए मद्रास पड़ता कहाँ पे है। देखिए तमिलनाडु में पड़ता है आपका चेन्नई, ये है आपका चेन्नई, चेन्नई में ही पड़ता है आपका मद्रास। आपका चेन्नई यहाँ पे क्या लिखेंगे? 9A, 9A का पहला नंबर का है और यहाँ पे लिख लीजिए सिर्फ मद्रास, इसका आंसर डायरेक्ट लिखिएगा मद्रास। ठीक, ये 9A का फर्स्ट वाला क्या भरना है आपको? मद्रास। और मद्रास कहाँ पे है? यहाँ पे तमिलनाडु में चेन्नई है ना, तो यहाँ ही पे आपको क्या पड़ता है? मद्रास। इस प्रकार से आपको यहाँ पे मानचित्र भरना है। ठीक है, पहले का आंसर हो गया। और देखिए दूसरा नंबर का क्या है, वह स्थान जहाँ गांधी जी ने नमक बनाना प्रारंभ किया था। तो नमक बनाना कहाँ से प्रारंभ किया था? तो इसका आंसर उत्तर पुस्तिका पर लिखिएगा। आंसर देखिए इस तरह लिखिए डांडी। कहाँ से? डांडी। ठीक है, तो डांडी से ही महात्मा गांधी जी ने क्या किया था? नमक बनाना प्रारंभ किया था। अब देखिए डांडी पड़ता कहाँ पे है। देखिए आपका जो डांडी है पड़ता है गुजरात में। तो देखिए ये है आपका भाग वाला गुजरात और यहाँ पे पड़ता है आपका डांडी। तो देखिए 9B का सेकंड वाला, 9A का कौन सा है? 9A का सेकंड वाला है और इसका आंसर क्या है? डांडी है ना, तो यहाँ पर डांडी लिख लीजिएगा। ठीक है, डांडी।
बस बस जैसे लिख रहे हैं इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में आपको भरना रहता है। देख लीजिए, ठीक है, कितना साफ सुथरा भर रहे हैं। अगला देखिए तीसरा नंबर का सवाल, वह स्थान जहां सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था। अब सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह कहाँ पे किया था? ये किया था आप लोगों ने अहमदाबाद। कहाँ पे? अहमदाबाद, ठीक है। तो सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह कहाँ से किया था? तो अहमदाबाद से किया था। अब देखिए अहमदाबाद पड़ता कहाँ है? तो ये भी पड़ता है आपका गुजरात में। तो देखिए ये आपका है और गुजरात पर ये पूरा भाग यहाँ से लेके पूरा भाग जितना बता रहे हैं ये पूरा गुजरात है, और अहमदाबाद यहाँ पे डांडी से थोड़ा सा ऊपर पड़ता है, ये अहमदाबाद है। इसका आंसर देखिए कैसे लिखेंगे, देखिए 9A का कौन सा है, तीसरा नंबर है, और कहाँ पे यहाँ क्या आंसर है, अहमदाबाद, अहमदाबाद, ठीक है। देखिए इस तरह बिंदु करके दिखाना है ना, सभी को इस तरह दिखा लीजिएगा, यहाँ पे भी बताए थे, तो इस तरह बिंदु करके डॉट द्वारा दिखा सकते हैं, ठीक है। अगला नंबर देखिए क्या है प्रश्न आपका, ध्यान दीजिए, देखिए क्या है चौथा नंबर के यहाँ पे, वह स्थान जहाँ जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ पे हुआ था? तो अमृतसर। कहाँ पे हुआ था? अमृतसर। इसी तरह सिर्फ उत्तर पुस्तिका पे इसे लिखना है आंसर में ना, और मानचित्र पे कैसे लिखना है? तो देखिए 9, देखिए पहले अमृतसर पड़ता कहाँ पे? तो अमृतसर पड़ता है आपका पंजाब में, और मानचित्र में देखेंगे तो ये पड़ता है आपका पंजाब। अब पंजाब में भरना है तो देखिए किस प्रकार से भरेंगे, यहाँ पे आप ले लीजिएगा, ठीक है, और यहाँ से कीजिएगा 9A, कौन सा है, 9A का चौथा नंबर है ना, 9A का चौथा हो गया, और यहाँ पे लिख लीजिए अमृतसर, क्या लिखेंगे, अमृतसर, ठीक, अमृतसर इस तरह लिख लीजिएगा, लिखा गया। अब चलिए देखते हैं अगला नंबर का प्रश्न क्या है आपका, पांचवा नंबर का, कि वह स्थान जहां 1920 में असहयोग आंदोलन का उद्घोषण हुआ था। कहाँ से हुआ था उद्घोषणा? तो ये हुआ था कलकत्ता से। कहाँ से? कलकत्ता। ये कहाँ से हुआ था आपका? तो कलकत्ता से हुआ था, ठीक है। देखिए आपको कोलकाता भरना कैसे भरेंगे, ध्यान दीजिए। देखिए ये आपका मानचित्र है, कलकत्ता कहाँ पड़ता है? पश्चिम बंगाल में। तो देखिए ये है आपका बांग्लादेश, बांग्लादेश के बगल में ये पश्चिम बंगाल पड़ता है। तो यहाँ से देखिए भरेंगे आप, ठीक, यहाँ से ऐसे कीजिए, 9A का कौन सा है, 9A का पांचवा नंबर है ना, देख लीजिए एक बार, पांचवा नंबर है ना, हाँ 9A का पांचवा नंबर है, 9A का पांचवा, ये पांचवा हो गया। और क्या भरना है यहाँ पे, कलकत्ता भर दीजिए, कोलकाता भर दीजिए, कोलकाता या कलकत्ता दोनों में से कोई लिख देंगे चलेगा, ठीक है, कोलकाता। तो इस प्रकार से देखिए 1 2 3 4 5, इस प्रकार से यदि आप भरते हैं तो आपका बोर्ड के एग्जाम में एग्जामिनर एक नंबर भी नहीं काटता है। तो ये जो आंसर लिखे हैं इसे उत्तर पुस्तिका पर लिखना रहता है और मानचित्र पे इस प्रकार से साफ सुथरा भरना रहता है, ठीक है, जैसे भरे हैं। तो इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में टोटल ये 5 नंबर का रहता है, इसी तरह 5 का 5 नंबर पूरा मिलता है, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आपसे किस प्रकार से पूछा जाएगा।
देखिए यहाँ पे यह है आपका 9B, दो पार्ट है ना, तो एक पार्ट में 5 नंबर का और दूसरे भाग में 5 नंबर का रहेगा 9B। देखिए यहाँ पे क्या निर्देश दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। यहाँ पे आपको क्या करना है कि इसको निम्नलिखित को दर्शाना है। देखिए किस प्रकार से दर्शाएंगे आप, देखिए यहाँ पे यह मानचित्र आपके सामने है, हो गया। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि पहला नंबर कि राजस्थान की राजधानी, ये देखिए सी चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो राजस्थान की राजधानी आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान की राजधानी कहाँ पे है। तो राजस्थान की देखिए राजधानी यहाँ पे लिख देते हैं, आप याद कर लीजिएगा। राजस्थान की राजधानी पड़ता है जयपुर। क्या है? जयपुर। ठीक, राजस्थान की राजधानी आपका जयपुर है। अब देखिए राजस्थान में जयपुर को कैसे भरेंगे, पहले तो ये पता होना चाहिए कि जयपुर कहाँ पे है आपका। ठीक है, ये पता रहेगा तो आप आसानी से भर सकते हैं। तो देखिए ये है आपका राजस्थान, ये राजस्थान में क्या है, ये आपका जयपुर है। तो देखिए यहाँ पर कैसे भरेंगे, 9B का, 9B का कौन सा है, पहला वाला है ना, पहला यहाँ भरिएगा और यहाँ पे लिख दीजिएगा जयपुर, जयपुर। ठीक, और देखिए किस चिन्ह द्वारा दिखाना है, ये सी द्वारा दिखाना है ना, तो इस प्रकार से बनाइएगा सी, इस तरह साफ सुथरा, इस तरह थोड़ा सा सी बना लीजिएगा इस तरह करके ना। ठीक, इस प्रकार से दिखाना है आपको। देखिए यहाँ पे देखिए महानदी पर निर्मित एक बांध इस चिन्ह बराबर चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो महानदी पर बना बांध कौन सा है, तो ये पता होना चाहिए। देखिए महानदी पर जो बना बांध है वो है आपका हीराकुंड, हीराकुंड, हीराकुंड बांध। ठीक है, और देखिए हीराकुंड बांध कहाँ पे पड़ता है आपका, देखिए हीराकुंड बांध पड़ता है उड़ीसा में। अब देखिए उड़ीसा है कहाँ पे, जब ये मानचित्र देखेंगे तो मानचित्र में देखिए यहाँ पे उड़ीसा है, और इसे किस चिन्ह द्वारा दिखाना है, बराबर के चिन्ह द्वारा दिखाना है ना, तो 9B का सेकंड, यहाँ बराबर चिन्ह दिखाइएगा, यहाँ बराबर चिन्ह हो गया। और यहाँ पे आप क्या कीजिएगा, चलिए इसको ऐसे चिन्ह दिखा देते हैं, 9B का कौन सा है ये, 9B का सेकंड वाला है ना, सेकंड वाला, और क्या है यहाँ पे लिख दिए हीराकुंड बांध, क्या लिखेंगे, हीराकुंड बांध, हीराकुंड बांध। ठीक है, इस प्रकार से आपको लिखना रहेगा। ठीक है, जैसे लिखें इसी प्रकार से लिख दीजिएगा। अब देखिए अगला चलिए देखते हैं, उत्तर भारत की एक प्रमुख नदी वाई चिन्ह द्वारा दिखाना है। उत्तर भारत, तो उत्तर भारत में आप सभी को पता है कौन सी नदी है, गंगा है। गंगा दिखा सकते हैं, यमुना दिखा सकते हैं। ठीक है, तो गंगा नदी दिखा देते हैं। ठीक है, अब देखिए गंगा नदी कहाँ से, तो उत्तर प्रदेश से गंगा नदी होके जाती है। देखिए ये आपका उत्तर प्रदेश है, और यहाँ पे आप क्या करेंगे, वाई चिन्ह बना देंगे। ठीक है, वाई चिन्ह इस तरह बना लीजिएगा, और इसको घेरना है तो इस तरह घेर लीजिए, और इसको यहीं पे दिखा दीजिए, या इस तरह बाहर चिन्ह खींच के दिखा सकते हैं। 9B का तीसरा नंबर है ना, ये तीसरा और यहाँ पे लिख दिया गंगा नदी, गंगा नदी, ठीक है। इस प्रकार से भर लीजिएगा। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि भारत के किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र चिन्ह द्वारा दिखाना, इस चिन्ह द्वारा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि भारत के किसी एक परमाणु ऊर्जा केंद्र, तो आप सभी को सबसे फेमस पता है कि तारापुर है, तारापुर। और तारापुर पड़ता कहाँ पे है, तो महाराष्ट्र में है। तो देखिए आपका महाराष्ट्र कहाँ पे पड़ता है, तो इस तरह मानचित्र है और मानचित्र में देखिए महाराष्ट्र है और महाराष्ट्र में कहीं पे इस तरह तारा चिन्ह दिखा दीजिएगा, ठीक है। ऐसे करके ऐसे है, ठीक, इस तरह करके इसको देखिए इस तरह दिखा लीजिए। 9B का कौन सा है, चौथा नंबर है, और यहाँ पे लिख लीजिए तारापुर, तारापुर, ठीक है, आपका तारापुर हो गया। अगला नंबर का देखिए, दक्षिण भारत में कहवा उत्पादक को एक राज्य चिन्ह द्वारा, देखिए इस चिन्ह द्वारा दिखाना है, तो कहवा उत्पादक एक राज्य का नाम, तो कहवा उत्पादक एक राज्य, तो कहवा सबसे ज़्यादा कहाँ उत्पादन होता है, तो कर्नाटक में, बस यहाँ पे लिख दिए कर्नाटक, ठीक है, उत्तर पुस्तिका पर लिख लेंगे। और देखिए यहाँ पे आपको कर्नाटक दिखाना है, तो कर्नाटक है कहाँ पे, देखिए ये है आपका महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के नीचे ये आपका है कर्नाटक। तो देखिए किस चिन्ह द्वारा दिखाना, देखिए इस तरह ना आर द्वारा, सिंबल छोटा छोटा आर है, इस सिंबल द्वारा दिखाना है। देखिए यहाँ पे ऐसे करके है, ठीक, ऐसे करके ऐसे करके इस तरह कोष्टक बना बंद कर लीजिए। ये 9B का पांचवा नंबर है और यहाँ पे लिख लीजिए कर्नाटक, कर्नाटक, ठीक। तो जैसे भरे इसी प्रकार से आप इसको बोर्ड के एग्जाम में मानचित्र को साफ सुथरा एकदम भरिएगा, आपका एग्जामिनर एक नंबर भी नहीं काटेगा, ठीक है, पूरे का पूरा नंबर देगा आपको, एक नंबर भी नहीं काटेगा। देखिए फ्रेंड्स, निर्देश को आप पढ़ लीजिएगा, जो इसके सबसे इम्पोर्टेंट निर्देश है इसको आपको बता देते हैं। इसमें दो खंड होगा, खंड अ और खंड ब होगा। खंड अ में 20 अंक का बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा जिसे आप OMR sheet पर करना रहता है। इसके अलावा देखिए इसका मुख्य इंपॉर्टेंट निर्देश खंड ब है जिसमें 50 अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहेगा जिसमें 1 और 2 वर्णात्मक प्रश्न रहेंगे। साथ में आपको मानचित्र से संबंधित सवाल दो दिए जाते हैं जिसको आपको मानचित्र पे ये सवाल आपको हल कराने वाले हैं, ठीक है। तो आप केवल आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में जितने भी प्रश्न आने वाले हैं वो प्रश्न आपसे गलती ना हो, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे खंड अ स्टार्ट होता है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। इसमें बहुविकल्पी प्रश्न टोटल कितने हैं, 20 है और प्रत्येक एक एक नंबर का है, ठीक है। आपका पहला नंबर का देखिए सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे क्या है कि आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई। ऑप्शन है देखिए 1882, 1885, 1887, 1880। देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुआ था कब हुआ था, तो ये हुआ था 1885 ईस्वी में। ये 1885 ईस्वी में किसने किया था, तो A.O.
ह्यूम किसने किया था? ह्यूम, ठीक है, ए.ओ. ह्यूम ने किया था। किसने? ए.ओ. ह्यूम ने 1885 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी। कि इसका सही जवाब आपको क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, तो 1885 ईस्वी में ए.ओ. ह्यूम ने क्या किया था? कांग्रेस की स्थापना की थी। समझ में आ गया। अगला देखिए प्रश्न क्या है दूसरे नंबर का कि आर्थिक महामंदी का प्रारंभ कब से हुआ? ठीक है, 1928, 1929, 1930 या 1932। तो आर्थिक महामंदी का जो प्रारंभ हुआ था 1929 ईस्वी से हुआ था। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए ना, जिससे आप बोर्ड के एग्जाम में आप टारगेट रखे होंगे कितने का, 95% लाने का, तो आप आसानी से ला सकते हैं। जितने भी पेपर आपको हल करा रहे हैं उन पेपरों को आप जरूर देखिए। आपको प्रत्येक सब्जेक्ट का पेपर आप सभी को हल करा रहे हैं ना। देखिए तीसरा नंबर का क्या है, यह किसका कथन है, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है। ठीक है, किसने कहा था? तो ऑप्शन बिस्मार्क, काउर, मेजनी, मेटरनिक। देखिए ये जो वाक्य कहा गया था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, तो ये किसने कहा था? तो मेटरनिख ने कहा था। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। चौथा, जर्मन के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी ना? जूसेप गैरिबाल्डी की थी, नेपोलियन बोनापार्ट, ऑटो बिस्मार्क या विलियम प्रथम का। ठीक है, तो देखिए जर्मन के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसका था? ये आपका था ऑटो वान बिस्मार्क का। तो किसका था? ऑटो वान बिस्मार्क का। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। पांचवा, भारत में राष्ट्रपिता कहकर किसको संबोधित किया जाता है? जवाहरलाल नेहरू को, महात्मा गांधी को, बाल गंगाधर तिलक को या सरदार पटेल को। तो राष्ट्रपिता किसे कहा जाता है? तो महात्मा गांधी जी को कहा जाता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा। अगला देखिए छठवां नंबर का सवाल आपका क्या है कि बेल्जियम की सामुदायिक सरकार में निम्नलिखित में से किसके मध्य सत्ता में साझेदारी है? ठीक है, ऑप्शन है विभिन्न सामाजिक समूहों के मध्य, शासन के विभिन्न अंगों के मध्य, केंद्रीय और राज्य सरकारों के मध्य, राज्य सरकार एवं सामुदायिक सरकार के मध्य। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बेल्जियम की सामुदायिक सरकार में निम्नलिखित में से किसके मध्य सत्ता में साझेदारी है? तो क्या है? विभिन्न सामाजिक समूहों के मध्य। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका? सही होगा। सातवां नंबर के देखिए क्या है कि निम्नलिखित में से कौन संघ सूची का विषय है? यहाँ पे पूछा है संघ सूची, तो संघ सूची के अंतर्गत आ जाता है आपका रक्षा। क्या आता है? संघ सूची के अंतर्गत आता है आपका रक्षा। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा? सही होगा। इसके अलावा आप याद रखिएगा जो कृषि है राज्य सूची का विषय किसका है? राज्य सूची का विषय क्या है? कृषि है। और शिक्षा जो होता है समवर्ती सूची का है, समवर्ती। ठीक है, ये बहुत प्रश्न पूछता है कि राज्य सूची का विषय क्या है? तो कृषि है। समवर्ती सूची का विषय शिक्षा है।
अगला देखिए 8वां नंबर का सवाल क्या है आपका कि भारतीय संघ में कितने राज्य हैं। ठीक है, इस समय वर्तमान समय में भारतीय जो संघ है उसमें टोटल कितने राज्य हैं? तो आप सभी को पता होगा टोटल कितने हैं, 28 राज्य हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। 9वां नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका, यदि हम लैंगिक भेदभाव की बात करते हैं तो उसका अर्थ होता है। ऑप्शन है समाज में स्त्री एवं पुरुषों की असमान भूमिका, स्त्री एवं पुरुषों के मध्य जैविक भिन्नता, या इसके अलावा आपका है कि बालक एवं बालिकाओं की संख्या में असमानता, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो लैंगिक भेदभाव को जानने का अर्थ क्या है इसमें तो है, तो इस समाज में स्त्री एवं पुरुषों की जो असमान भूमिका है वही क्या है आपका लैंगिक भेदभाव की बात करता है। ठीक है, इस प्रश्न का ए वाला ऑप्शन सही है आपका। अगला नंबर का देखिए सवाल क्या है, 10वां नंबर का, भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो भारत में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? देखिए पंजाबी बोली जाती है, कश्मीरी बोली जाती है, हिंदी बोली जाती है या उर्दू बोली जाती है। तो भारत में सबसे अधिक कौन सी भाषा बोली जाती है? तो हिंदी बोली जाती है। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं अगला नंबर का सवाल 11 नंबर का। यहाँ पे देखिए 11वां कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा परंपरागत संसाधन है। यानी परंपरागत का मतलब होता है कि जो परंपरा से चलती आ रही है। ठीक है, ऑप्शन है पवन ऊर्जा, सौर ऊर्जा, प्राकृतिक गैस या ज्वारीय ऊर्जा। देखिए इसका सही जवाब आपका क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। देखिए परंपरागत संसाधन का मतलब होता है जो परंपरा से चली आ रही है, यानी पिछले कुछ वर्षों से चली आ रही है। देखिए आपको क्या था, कोयला क्या है, एक प्राकृतिक परंपरागत है, इसलिए कि ये क्या परंपरा से चली आ रही है। ठीक है, इसके अलावा आपका पेट्रोल, पेट्रोल क्या है आपका परंपरा से चली आ रही है, बहुत पिछले वर्षों से चली आ रही है। ये क्या है, एक प्रकार का परंपरागत संसाधन है। ठीक है, अगला देखिए 12वां नंबर का सवाल क्या है कि लेटराइट मिट्टी निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है। यहाँ लेटराइट के बारे में बताना है आपको। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन है राजस्थान में, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र या उत्तर प्रदेश। ठीक है, यहाँ पे देखिए लेटराइट जो मिट्टी पाई जाती है तो कहाँ पे पाई जाती है? तो अधिक से अधिक मात्रा में आपका महाराष्ट्र में पाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। 13वां नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य तांबा का उत्पादक है, मुख्य उत्पादक, यानी तांबा का उत्पादन कहाँ पे होता है ये बताना आपको। ऑप्शन है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु या बिहार में। तो देखिए जो आपका तांबा का जो सर्वाधिक उत्पादन होता है मध्य प्रदेश में होता है, जिसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 14वां नंबर का सवाल, ठीक है, क्या है, कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अधात्विक है। अधात्विक मतलब जो धातु नहीं है, ये बताना है। ऑप्शन है मैग्नीज, अभ्रक, बॉक्साइट, जस्ता। ठीक है, यहाँ पे ध्यान देंगे, देखिए अधात्विक पूछा है तो देखिए मैग्नीज आपका धातु के अंतर्गत आ जाता है, बॉक्साइट एक एल्युमिनियम का अयस्क है, ये भी धातु के अंतर्गत आ जाएगा, जबकि जस्ता क्या है, ये भी जिंक, ये क्या हो जाएगा आपका जस्ता जो होता है ये भी धातु के अंतर्गत आता है। यहाँ पे अधात्विक कौन है, तो अभ्रक क्या है, अधात्विक है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। 15वां देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा संसाधन अजैव है। अजैव संसाधन आपको बताना है। ठीक है, पशुधन, चट्टाने, मत्स्य या प्राकृतिक वनस्पति। तो अजैव बताना है ना, तो इसमें क्या हो जाएगा, चट्टाने आपका अजैव हो जाएगा। ठीक है, 16वां नंबर देखिए, निम्नलिखित में से किस राज्य में अधिकतम साक्षरता दर पाई जाती है। ठीक है, बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल या मध्य प्रदेश। देखिए साक्षरता दर का मतलब होता है कहाँ के लोग सबसे अधिक पढ़े लिखे हैं, तो वो होता है आपके केरल के। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए अगले नंबर के देखते हैं, 16वां नंबर का सवाल, 16 तो हो गया, 17वां नंबर का देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित है, यानी प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत कौन आता है। तो आप प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र या तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत कौन कौन आते हैं उसको जरूर आप पढ़ के जाइएगा। ठीक है, मछुआरा, शिक्षक, डाकिया या व्यापार। ठीक है, तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत क्या आता है, तो प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत मछुआरा जो होते हैं, मछली मारने वाले जो होते हैं, वो जो होते हैं प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, 18वां, सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू किया गया? सूचना का अधिकार अधिनियम, ठीक है, 2005, 2010, 1999 या 2001 में। तो सूचना का अधिकार जिसे RTE भी कहते हैं, राइट टू एजुकेशन, ठीक है, RTE 2005 के नाम से भी जाना जाता है। तो कब आया था ये RTE 2005? तो 2005 में ही आया था। सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? तो 2005 में लागू हुआ था। ठीक है, अब यहाँ पे 19 नंबर का सवाल आप देखिए, उपभोक्ता को न्याय पाने के लिए कहाँ जाना चाहिए? यानी उपभोक्ता अपना न्याय पाना चाहता है तो कहाँ पे जाएगा? पुलिस स्टेशन पे, मतलब सिविल न्यायालय, या इसके अलावा उपयुक्त उपभोक्ता केंद्र, जिला अधिकारी जिसे जिला मजिस्ट्रेट भी कहते हैं। तो उपभोक्ता को न्याय पाने के लिए उसे कहाँ जाना चाहिए? तो उपभोक्ता केंद्र पे जाना चाहिए। कहाँ पे? उपभोक्ता केंद्र। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए 20वां नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आता है? असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत कौन आता है? तो ऑप्शन है कृषि मजदूर आते हैं, बैंक मैनेजर आते हैं, या राजपत्रित अधिकारी आते हैं, या सैनिक आते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत कौन आता है? तो कृषि जो मजदूर होते हैं वो असंगठित क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। ये था आपके 20 बहुविकल्पी प्रश्न जिसका आंसर आप सभी को बताया है। अब इसके बाद देखिए आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ से आपका स्टार्ट होता है खंड ब। ठीक है, अब खंड ब में जितने भी प्रश्न हैं आप सभी को बता देते हैं, उन प्रश्नों को एक जगह लिख के उन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। इस पे आप सभी को जितने भी मानचित्र से संबंधित सवाल 10 नंबर का पूछता है, वो मानचित्र वाले सवाल आपको हल करने वाले हैं और हल करके बताएंगे। और यहाँ पे जितने भी वर्णनात्मक प्रश्न हैं ये सभी आपको बता देते हैं, इन प्रश्नों को आंसर आप जरूर लिख के याद कर लीजिएगा। देखिए 21वां नंबर का टोटल 4 नंबर का है। भारत छोड़ो आंदोलन के प्रमुख कारणों का उल्लेख करना था आपको। इसके अलावा अथवा में जोसेफ मेत्सिनी के विचारों प्रकाश डालिए, तो 2 प्रश्न रहेगा, इसमें से एक एक प्रश्न आपको करना रहेगा। अगला प्रश्न देख लीजिए, इन प्रश्न को तैयार कर लीजिएगा आप। लोकतांत्रिक सरकार की चुनौतियों का उल्लेख करना है, या अथवा में देखिए क्या भारतीय संघ एक अर्धसंघीय ढांचा है, आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ये प्रश्न आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, यही 2024 के बोर्ड के एग्जाम में आने वाले सभी प्रश्न हैं। अगला प्रश्न देखिए आपको बता देते हैं, फिर इसके बाद आपको मानचित्र से संबंधित जो मानचित्र भरने वाला होता है आपको मानचित्र भर के बताएंगे। पहले इन सभी प्रश्नों के एक बार देख लीजिए। सड़क परिवहन के सापेक्षिक लाभों का विवेचना कीजिए, अथवा में है वाणिज्यिक कृषि की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, ठीक है। अगला 24वां नंबर का है कि विश्व व्यापार संगठन के क्रियाकलापों का वर्णन कीजिए, अथवा में उपभोक्ता जागरूकता हेतु कोई 4 उपाय। ये जितने भी प्रश्न आपको बता रहे हैं इन प्रश्नों का आप जरूर फ्रेंड्स तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। लापरवाही मत कीजिए, आपका बोर्ड का एग्जाम 22 फरवरी से स्टार्ट है, तो जितने भी पेपर आप सभी को करा रहे हैं उन सभी पेपरों को जरूर हल कीजिए, ठीक है। बार बार ये चीज़ बता रहे हैं। देखिए वर्णनात्मक 2 है जो लगभग 150 शब्दों में लिखना रहेगा, ये प्रत्येक 6-6 नंबर का रहेगा। कितने नंबर का रहेगा? 6 नंबर का। 25वां नंबर का सवाल क्या है, यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय, जर्मनी एवं इटली के एकीकरण का योगदान बताइए। अथवा में है प्रौद्योगिकी ने वैश्वीकरण की प्रक्रिया को किस प्रकार प्रेरित किया है, उदाहरणों सहित स्पष्ट करना है। टोटल 6 नंबर का। अगला प्रश्न देखिए आपका क्या है कि भारत की विधिकाओं में महिलाओं के प्रतिनिधित्व की स्थिति क्या है, टोटल 6 नंबर का। अथवा में कि भारत में स्थानीय स्वशासन से आप क्या समझते हैं, इस शासन के किन्हीं 2 गुणों एवं किन्हीं 2 दोषों का उल्लेख कीजिए, टोटल 6 नंबर का। तो जितने भी प्रश्न बताए हैं इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं कि अगला प्रश्न आपका कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे आपका है 27 नंबर का प्रश्न, ठीक है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा आप। देखिए क्या है आपका कि मृदा संसाधन के महत्व का वर्णन कीजिए एवं किन्हीं 2 प्रकार के मृदाओं के विशेषता का उल्लेख कीजिए, टोटल 6 नंबर का। भू संसाधन से आपका क्या तात्पर्य है, भारत के भू उपयोग आवश्यक परिवर्तनों हेतु कोई 4 उपाय समझाइए। जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं उन प्रश्नों को एक जगह लिख लीजिए और उसका आंसर भी आप लिख लीजिए और लिखने के बाद इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए।
ठीक है, एक प्रश्न और बच जाता है आपका कि अर्थव्यवस्था के क्षेत्रक से क्या तात्पर्य है, द्वितीय क्षेत्र की विशेषताओं का विवेचना कीजिए, 6-6 नंबर का है। संगठित एवं असंगठित क्षेत्रों में विभेद कीजिए एवं असंगठित क्षेत्र के कर्मचारियों की समस्याओं पर प्रकाश डालिए, टोटल 6 नंबर का। ठीक है, इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। अब चलिए आपको मानचित्र से संबंधित जो आपके बोर्ड के एग्जाम में 10 नंबर का प्रश्न आता है, वो प्रश्न आपको पूरा मानचित्र में भर के डिटेल में आपको समझाते हैं। देखिए मानचित्र से संबंधित प्रश्न है, इसका दो खंड होंगे। पहला खंड क है जिसमें से आपको भर के आपको बताने वाले हैं। देखिए पहले इसके निर्देश को देख लीजिए। निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पृष्ठ संख्या 13, ठीक है, इस देखिए डॉट चिन्ह द्वारा नाम सही दर्शाना है। सही नाम देखिए यदि सही नाम लिखते हैं तो 1/2 नंबर मिलेगा और सही स्थान अंकित करते हैं तो उसके लिए 1/2 अंक आपको मिलने वाला है। अब देखिए यहाँ पे टोटल कितने प्रश्न है, 5। देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, 5 प्रश्न है। और पांचों प्रश्न को देखिए आपको मानचित्र पे कैसे सिंपल तरीका से आप भरेंगे। देखिए ये आपके सामने मानचित्र इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में मानचित्र मिलेगा, इसी मानचित्र पे आपको भरना रहेगा। यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है कि वह स्थान जहाँ वर्ष 1927 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन 1927 में कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था मद्रास में। कहाँ पे हुआ था? मद्रास। ठीक है, अब देखिए इस तरह आप उत्तर पुस्तिका जो रहेगा ना, उस पर उत्तर पुस्तिका पे प्रश्न नंबर 1 क का 1 डाल के आप उस पर आंसर लिख दीजिएगा मद्रास। तो यदि आप इतना लिखते हैं तो आपको मिलता है 1/2 नंबर। अब इसको मानचित्र पे यदि भरेंगे तो देखिए मद्रास आपका कहाँ पे पड़ता है? तो मद्रास पड़ता है आपका चेन्नई में। अब ये मानचित्र है, मानचित्र में देखिए चेन्नई कहाँ पे पड़ता है, तो चेन्नई जो पड़ता है आपका तमिलनाडु में पड़ता है। और मानचित्र में देखेंगे तो यह है आपका तमिलनाडु, तमिलनाडु में यह है आपका चेन्नई और यहीं पे पड़ता है आपका क्या चीज़, मद्रास। तो यहाँ पे देखिए 9 का क है और क का कौन सा है, फर्स्ट वाला है ना, और यहाँ पे बस लिख दीजिएगा मद्रास, मद्रास, मद्रास। तो 1927 में देखिए यहाँ पे 1927 में जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो मद्रास में हुआ था। तो इस प्रकार से आप इस मानचित्र को भरे हैं। अगला देखिए जैसे आपको भरे हैं ना, इस तरह यदि आपका एग्जामिनर देखेगा तो इस पर तुरंत 1 नंबर देगा, दे के आगे बढ़ जाएगा। ठीक है, तो जैसे जैसे भर रहे हैं उसी तरह भरने का प्रयास कीजिए। अगला देखिए, वह स्थान जहां नील की खेती करने वाले किसानों ने सत्याग्रह आंदोलन किया था। यहाँ पे देखिए नील की खेती के लिए पूछा गया है, तो नील की खेती करने वाले कहाँ से किए थे? तो देखिए उत्तर पुस्तिका पर लिखिएगा चंपारण। ठीक है, क्या लिखेंगे? चंपारण। और चंपारण है कहाँ पे आपका? तो चंपारण है बिहार में। अब देखिए इस तरह उत्तर पुस्तिका पर लिख दीजिएगा। लिखने के बाद ये मानचित्र देखिए बिहार है कहाँ पे, तो देखिए ये आपका उत्तर प्रदेश पड़ता है और ये है बिहार। बिहार में इस तरह करके कहीं से इस तरह दिखा दिया चंपारण, यानी 9 क का सेकेंड नंबर का है आपका चंपारण, चंपारण। भर लीजिए आप मानचित्र पे। अब देखिए अगला प्रश्न आपको क्या है, उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहां असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी। देखिए यहाँ आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहाँ से असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुई थी, तो कहाँ से हुई थी? आपका हुआ था चौरी चौरा। कहाँ से हुआ था? ठीक है, तो देखिए यहाँ असहयोग आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो असहयोग आंदोलन की जो शुरुआत हुआ तो वो हुआ था आपका लाहौर से। कहाँ से हुआ था? लाहौर। ठीक है, और जो आपको चौरी चौरा बोले वो चौरी चौरा में क्या हुआ था कि असहयोग आंदोलन क्या हुआ था कि आपका स्थगित किया गया था। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स सॉरी, देखिए यहाँ पर उत्तर प्रदेश के बारे में पूछा है ना, तो ये गलत है। यहाँ उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहाँ असहयोग आंदोलन की शुरुआत हुआ था तो वो हुआ था आपका प्रयागराज। प्रयागराज, प्रयागराज का मतलब क्या आपका उत्तर, प्रयागराज मतलब इलाहाबाद। ठीक है, अब देखिए इसको मानचित्र पे आप कैसे भरेंगे। देखिए ये है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में इलाहाबाद या प्रयागराज को दिखाना तो इस तरह दिखाइएगा, आप ऐसे खींच लीजिएगा। ठीक है, ये 9 का क्या है, 9 का तीसरा नंबर है ना, तो तीसरा नंबर इस तरह डालिएगा और यहाँ पे लिख लीजिएगा प्रयागराज, या लिखना होगा तो इलाहाबाद भी लिख सकते हैं, प्रयागराज। ठीक है, या इसी को आप लिख सकते हैं इलाहाबाद। क्या लिख सकते हैं? इलाहाबाद भी लिख सकते हैं। इसलिए कि इसमें वर्तमान समय में इलाहाबाद का नाम चेंज करके प्रयागराज कर दिया गया है। ठीक है, तो ये हो गया आपका। देखिए अब चौथा नंबर का क्या है, यहाँ पे एक प्रश्न और साथ में याद रखिएगा, बता देते हैं कि आप असहयोग आंदोलन समाप्त कब हुआ था या कहाँ पे हुआ था, तो ये याद रखिएगा जो समाप्त हुआ था असहयोग आंदोलन वो चौरी चौरा में हुआ था ना। जो असहयोग आंदोलन समाप्त हुआ था चौरी चौरा में, उत्तर प्रदेश में से कहाँ से स्टार्ट हुआ था तो प्रयागराज में। ठीक है, देखिए यहाँ पे वह स्थान जहाँ पर सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था, तो कहाँ से सूती मिल श्रमिकों ने सत्याग्रह किया था? ये क्या था? अहमदाबाद। अहमदाबाद, अहमदाबाद पड़ता कहाँ पे? तो गुजरात में पड़ता है। तो उत्तर पुस्तिका पे लिखिएगा अहमदाबाद, और मानचित्र पे देखिए आपको भरना कैसे है, तो देखिए यह है आपका गुजरात, यहाँ पे पड़ता है आपका अहमदाबाद। इस तरह लिखिएगा 9 क चौथा नंबर है ना, चौथा नंबर यहाँ पे लिखिए अहमदाबाद, अहमदाबाद। इस तरह मानचित्र बार बार प्रैक्टिस करेंगे ना फ्रेंड्स तो आपको पूरा मानचित्र एकदम पूरा डिटेल में याद हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए अगला है कि वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ से हुआ था? तो आपका हुआ था अमृतसर। अमृतसर, और अमृतसर पड़ता कहाँ पे है? तो पंजाब में पड़ता है। कहाँ पे? पंजाब में। अब देखिए मानचित्र में कहाँ पे पंजाब है, ये है आपका पंजाब, पंजाब में यहाँ पे क्या है आपका अमृतसर। तो 9 क का पांचवा नंबर है, कौन सा है, पांचवा का, और यहाँ पे लिख दीजिएगा अमृतसर। क्या लिखें, अमृतसर, ठीक है। तो जैसे ही भरे, देखिए 1 2 3 4 5, पांचों प्रश्न को यहाँ पे भरे हैं ना, यदि इस प्रकार से भरते हैं तो पूरे 5 का 5 नंबर मिलेगा और एक नंबर भी आपका नहीं कटेगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के प्रश्नों को देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगला नंबर का प्रश्न आपका क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे 9 का ख है ना, यहाँ पे ना <clears throat> देखिए 29 नंबर का ख है। देखिए आप प्रश्न नंबर डालते समय थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, हम 9 9 लिख दिए हैं, या 9 नहीं है 29 है, क्या है 29 है, सभी प्रश्न में 29 है ना। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हम 9 लिख दिए हैं सिर्फ, ये 29 नंबर का है। 29 का क था, अब 29 का ख देखेंगे। यहाँ पे 29 का क्या देखेंगे, ख देखेंगे। तो ये है आपका 29 का ख, और इसका अगले मानचित्र पे भरते हैं। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या है, निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पर में चिन्ह द्वारा नाम सहित सही नाम और सही अंकन के लिए 1/2 1/2 अंक निर्धारित किया गया है। देखिए यहाँ पहला नंबर का सवाल क्या है कि दक्षिण भारत की एक नदी चिन्ह द्वारा, इस चिन्ह के द्वारा दिखाना है। तो पहले दक्षिण भारत की एक नदी का नाम आपको पता होना चाहिए। तो देखिए दक्षिण भारत की एक नदी कौन सी है, तो कावेरी नदी। चलिए लिख लेते हैं, कावेरी नदी को आपको दिखाना है। दक्षिण भारत की एक नदी कावेरी नदी है। ये कावेरी नदी पड़ता कहाँ पे है, तो कावेरी नदी आपका पड़ता है तमिलनाडु में। कहाँ पे पड़ता है, तमिलनाडु में। अब देखिए इसको भरना है तो कैसे भरेंगे, ये है आपका मानचित्र और मानचित्र में ये है आपका तमिलनाडु। तमिलनाडु में देखिए ये क्या है आपका, इस तरह चित्र बनाना है और इसको बाहर इसे खींच के दिखा देना है। ये कौन सा है, 29 का ख नंबर है ना, और ख का कौन सा है, पहला नंबर, और यहाँ पर लिखिए कावेरी नदी, कावेरी नदी। तो इस तरह मानचित्र भरेंगे तो पूरा आदम नंबर मिलेगा, एक नंबर भी नहीं कटेगा फ्रेंड्स, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर क्या है कि कपास उत्पादन का एक प्रमुख क्षेत्र का नाम, क्षेत्र को देखिए आपको क्या करना है, इस तरह वर्ग बनाना है और इसी चित्र के द्वारा आपको दिखाना है, ठीक है, कि कपास उत्पादक का एक प्रमुख क्षेत्र का नाम, ठीक है। देखिए यहाँ पे कपास उत्पादक कहाँ पे होता है, तो एक महाराष्ट्र में होता है। क्या होता है, महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र के अलावा आपको गुजरात में भी होता है। कहाँ पे होता है, गुजरात। तो दोनों में से कोई एक दिखा दीजिएगा, गुजरात, ठीक है, गुजरात। तो आपको महाराष्ट्र में भी कपास का उत्पादन होता है और गुजरात में मिलता है। जो आपको याद होगा उस समय दिखा सकते हैं, आपको दोनों नाम बता दिए। अब देखिए महाराष्ट्र में दिखाना है तो देखिए ये है आपका महाराष्ट्र, ठीक है। यहाँ पे आप क्या करेंगे, इस तरह आप चित्र बनाएंगे और इस तरह वर्ग की तरह इस तरह क्या करेंगे, इस तरह दिखा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेंगे, ये 29 का कौन सा है, ख है ना, 29 का ख है, और कौन सा नंबर है, दूसरा नंबर है। और यहाँ पे देखा जाए महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। तो कपास उत्पादक हो गया कहाँ पे, महाराष्ट्र में, ठीक है।
अब देखिए अगला नंबर, उड़ीसा का एक समुद्री पत्तन। अब डेल्टा चिन्ह द्वारा दिखाना है कि उड़ीसा में एक पत्तन का नाम। तो उड़ीसा में देखिए एक पत्तन का नाम कहाँ पे है, तो ये होता है आपका पारादीप। क्या है उसका नाम? पारादीप, ठीक है। तो उड़ीसा के एक पत्तन का नाम पारादीप है और इसको एक त्रिभुज के द्वारा दिखाना है। तो अब उड़ीसा पता होना चाहिए कि है कहाँ पे। तो ये भाग है आपका उड़ीसा और यहाँ पे त्रिभुज आप बना के इस तरह दिखा दीजिएगा। ये त्रिभुज आप, और क्या है 29 का ख नंबर है और ख का ये तीसरा है, तीसरा है, और यहाँ पे दिखा दीजिएगा पारादीप, पारादीप, ठीक है। एक पत्तन का नाम हो गया पारादीप। अब अगला नंबर का देखिए 14, एक परमाणु ऊर्जा केंद्र चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो देखिए परमाणु ऊर्जा केंद्र जो होता है एक तारापुर है, तारापुर जो कहाँ पे आपका महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है तारापुर? महाराष्ट्र में। तो देखिए इसको कैसे आप दिखाएंगे। अब देखिए महाराष्ट्र में तारापुर दिखाना है, किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, ये गोला बन के इस प्रकार से। ये है आपका महाराष्ट्र और इसी में दिखाना है। तो मान लीजिए कहीं भी जो मिलेगा, चलिए यहीं पे दिखा देते हैं। ये है आपका महाराष्ट्र प्लस चिन्ह के द्वारा, और यहाँ पे 9 9 का 29 है ना, 29 का ख है, और चौथा नंबर ये है, चौथा नंबर है, और यहाँ पे देखिएगा क्या तारापुर, तारापुर। तो ये हो गया आपका तारापुर, ठीक है। भर लिया आप मानचित्र में। तो ये क्या था आपका कि एक परमाणु ऊर्जा केंद्र का नाम था। देखिए इसके अलावा आपको याद होगा, देखिए तारापुर में भी परमाणु ऊर्जा केंद्र है, इसके अलावा कलपक्कम में भी है, कलपक्कम, कलपक्कम, ठीक है। जो नाम याद रहेगा उस समय कर सकते हैं। तो तारापुर में भी है, कलपक्कम में, दोनों जगह है। और ये कलपक्कम पड़ता है आपका तमिलनाडु में और तारापुर पड़ता है महाराष्ट्र में। तो जो आप दोनों में से नाम याद होगा वो भर सकते हैं, ठीक है। अगला देखिए असम का राजधानी नगर, ठीक है, राजधानी यानी राजधानी बताना है आपको कि असम की राजधानी कहाँ पे है। देखिए असम की राजधानी क्या है, तो असम की राजधानी दीसपुर है। क्या है? दीसपुर। अब देखिए दीसपुर कैसे भरेंगे, देखिए ये है आपका मानचित्र। मानचित्र में ये पड़ता है आपका असम, ये वाला भाग पूरा क्या है आपका, ये असम है। यहाँ पे पड़ता है दीसपुर, इसको ये इस तरह करके दिखाएंगे, ठीक है, डॉट द्वारा दिखाना है। ये क्या है 29 का ख है ना, 29 का ख है, और ये पांचवा नंबर का है, यहाँ पे लिख दिया दीसपुर, दीसपुर, ठीक है। तो जैसे देखिए जैसे मानचित्र भरे इसी तरह मानचित्र बोर्ड के एग्जाम में आपको मिलता है और ये मानचित्र आपको भरना रहता है, ठीक है। जैसे आपको भरे हैं इसी प्रकार से आप भरिएगा मानचित्र, ठीक है। तो देखिए स्टार्टिंग के जो 15 मिनट रहता है आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय मिलेगा। इसके अलावा कुछ इसके मुख्य जो निर्देश दिए गए वो आपको बता देते हैं। देखिए इसमें खंड अ और खंड ब दो भाग रहेंगे। खंड अ में 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और उस OMR sheet पर आप सभी को हल करना रहेगा, ठीक है।
खंड अ के जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे उसे आप OMR sheet पर तो हल करना है और उसमें किसी प्रकार का आपको काटना नहीं है, ना इरेजर ना वाइटनर का प्रयोग करना है। इसके अलावा खंड ब जो है उसमें 50 अंक के वर्णात्मक प्रश्न रहेंगे जो दो भाग में बटे रहेंगे, वर्णात्मक फर्स्ट और वर्णात्मक सेकंड रहेगा। और इसमें खंड ब में आपको क्या करना है कि सभी उत्तर को अपने उत्तर पुस्तिका पर लिखना है। और इसमें मानचित्र से संबंधित प्रश्न भी रहते हैं। एक यहाँ पे पॉइंट, इस पॉइंट को देखिएगा, मानचित्र से संबंधित प्रश्न 9A और 9B रहेगा। ठीक है, मानचित्र से संबंधित टोटल 10 नंबर के प्रश्न आने वाले हैं। ठीक है, अब देखिए इस प्रश्न पत्र का पूरा प्रश्न पत्र को आप देख लीजिए जो आपको हल कराने वाले हैं। और साथ में आप सभी को मानचित्र से संबंधित जितने भी प्रश्न रहते हैं आप सभी को मानचित्र में पूरा हल करके आपको बताने वाले हैं। ठीक है, इस तरह मानचित्र पे आपको भरेंगे तो आप वीडियो को लास्ट तक फ्रेंड जरूर देखिएगा। ठीक है, चलिए पहले नंबर के प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है आपका कुछ इंस्ट्रक्शन लिखा है जो आपको अभी बताया ना वही चीज़ यहाँ पे इंग्लिश में लिखा है, तो यहाँ पे इसको आपको छोड़ देना है। आगे आप बढ़ के थोड़ा सा नीचे आएंगे प्रश्न पत्र में तो यहाँ पे खंड अ लिखा है। ठीक है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे? 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और प्रत्येक एक एक नंबर का रहेगा। यहाँ पे देखिए आपका पहला नंबर का सवाल क्या है, निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया? ठीक है, देखिए फ्रेंड, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, देखिए यहाँ पे इसका पहला ऑप्शन है कि विक्टर इमैनुअल द्वितीय थे, जोसेफी मेसिनी थे, या काउंट काउर थे, या जूसेपे गैरिबाल्डी थे। ठीक है, तो देखिए यंग इटली जो संगठन था उसको निर्माण किसने किया था? तो उसने किया था जूसेपे मेसिनी ने। इस प्रश्न का सही जवाब ए बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यही प्रश्न को इंग्लिश में दिया है, तो इंग्लिश वाले जितने भी प्रश्न रहेंगे आपको छोड़ना है, सिर्फ हिंदी में जो लिखा रहेगा उसी को हल करना है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, दूसरा नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से इसे 1871 में जर्मन का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था। ठीक है, ऑप्शन कैसर विलियम प्रथम को, विलियम द्वितीय को, फ्रेडरिक विल्हेम प्रथम को, ऑटोवान बिस्मार्क को। ठीक है, देखिए 1871 में जर्मन का जो प्रथम सम्राट घोषित किया गया था वो कैसर विलियम प्रथम को घोषित किया गया था। किसको किया गया था? कैसर विलियम प्रथम को। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए तीसरा नंबर का, देखिए 1779 में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था? ठीक है, ऑप्शन है सीमित राजतंत्र था, असीमित राजतंत्र था, कुलीन तंत्र था, लोकतंत्र था। ठीक है, देखिए इस प्रश्न का आपका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा कि 1789 में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था, तो कैसा शासन था? असीमित राजतंत्र था। ठीक है, अगला देखिए चौथा नंबर का देखिए प्रश्न क्या है आपका कि ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था? जो कार्न कानून जो ब्रिटेन में लागू हुआ था उसको समाप्त करने का मुख्य कारण क्या था? ठीक है, ऑप्शन है जनसंख्या में वृद्धि था, कृषि उत्पादों में अधिकता, कार्न आयात पर नियंत्रण था, उद्योगपति एवं शहरी लोगों का विरोध था। ठीक है, देखिए इस प्रश्न का जो ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का मुख्य उद्देश्य जो था आपका, वो आपका था कार्न आयात। ठीक है, जो कार्न आयात पर नियंत्रण जो था उसे उसी के कारण क्या था आपको कार्न कानून समाप्त किया गया, कार्न आयात पर नियंत्रण के कारण। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, पांचवा नंबर का, ध्यान दीजिएगा। 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? ठीक है, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ऑप्शन है आपका कि ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, भारत। तो 1944 ईस्वी में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जो था आयोजित कहाँ पे किया गया था? तो वो किया गया था अमेरिका में। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला छठवां नंबर का देखिए आप प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा संघीय सूची में है? यानी संघीय सूची मतलब केंद्र की सूची जो है ना, तीन प्रकार की सूची आपका होता है। तो संघीय सूची में यहाँ पे पूछा है आपका, तो एक है प्रतिरक्षा, कृषि, शिक्षा, व्यापार। ठीक है, तो देखिए संघीय सूची के अंतर्गत कौन सा आता है? तो प्रतिरक्षा आता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए संघीय सूची के अंतर्गत प्रतिरक्षा कहिएगा या रक्षा कहिएगा, ये संघ सूची का विषय है। इसके अलावा देखिए एक शिक्षा, इसको याद रखिएगा, समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। इसके अलावा जो कृषि है ये आपका राज्य सूची के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? राज्य सूची के अंतर्गत आता है। तो इसको याद रखिएगा। यहाँ संघ सूची का विषय क्या है? प्रतिरक्षा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, देखिए सातवां नंबर का, ठीक है, श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है ना, श्रीलंका जो उसमें कौन सा बहुसंख्यक वर्ग पाया जाता है? तो ऑप्शन है तमिल पाया जाता है, ईसाई, सिन्हली या मुस्लिम। यहाँ पे देखिए श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है आपका? तो सिन्हली है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए 8वां नंबर का कि निम्नलिखित देशों में से कहाँ संघात्मक शासन नहीं है। यहाँ पे संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं है ये बताना आपको। तो भारत, बेल्जियम, संयुक्त राज्य अमेरिका, श्रीलंका। ठीक है, तो संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं है? तो संघात्मक शासन आपका बेल्जियम में नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि संघात्मक शासन कहाँ नहीं है, तो बेल्जियम में नहीं है। ठीक है, अगला देखिए 9वां नंबर का सवाल क्या है आपका कि महात्मा गांधी का विचार था, यानी महात्मा गांधी जी का विचार क्या था? ऑप्शन है धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, धर्म और राजनीति अलग अलग है, या इनमें से कोई नहीं। तो महात्मा गांधी जी का विचार क्या था? तो महात्मा गांधी जी का जो विचार था ये था आपका कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। महात्मा गांधी जी का विचार क्या था? धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए 10वां नंबर का सवाल आपका क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है। ठीक है, यानी लोकतंत्र से संबंधित आपको बताना है। ठीक है, यहाँ पे देखिए पारदर्शी शासन, वैध शासन, उत्तरदायी शासन या इनमें से सभी। तो लोकतंत्र से जो संबंधित है आपका पारदर्शी शासन भी है, वैध शासन भी है, उत्तरदायी शासन भी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल आपका क्या है, 11 नंबर का देखिए। ठीक है, 11वां नंबर का देखिए सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार खेती की जाती है, यानी सीढ़ीदार खेती कहाँ पे की जाती है? ऑप्शन है हरियाणा में की जाती है, पंजाब में, उत्तराखंड में या उत्तर प्रदेश में। ठीक है, तो देखिए जो सीढ़ीदार खेती, इसे हम सोपानी खेती के नाम से जानते हैं, सोपानी खेती के नाम से भी जानते हैं। तो सीढ़ीदार खेती कहाँ पे की जाती है? तो आपका उत्तर प्रदेश, सॉरी दोस्तों, उत्तराखंड में किया जाता है। कहाँ पे? तो सीढ़ीदार जो खेती है उत्तराखंड में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है आपका। अगला देखिए 12वां नंबर का सवाल क्या है आपका, यहाँ पे देखिए 12 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है। आपको यहाँ पे बताना है कि रबी की फसल क्या है। चावल, ठीक है, मोटे अनाज, चना, कपास। यहाँ पे कौन सा फसल बताना है आपको? रबी की फसल। तो रबी की फसल के अंतर्गत क्या आ जाएगा? तो चावल जो होता है रबी की फसल के अंतर्गत आता है। ठीक है, यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, रबी की फसल ना, यहाँ पे रबी की फसल ये नहीं होगा ना, रबी की फसल चना में आता है। क्या आता है? चना। जैसे चना हो गया, गेहूं हो गया, ठीक है, ये रबी की फसल के, रबी की फसल के अंतर्गत चना आता है। इसके साथ आप याद रखिए गेहूं भी आता है। क्या होता है? गेहूं भी आता है। जबकि ये चना जो चावल जो होता है आपका खरीफ की फसल के अंतर्गत आता है। किसके फसल के अंतर्गत? खरीफ। तो खरीफ के फसल के अंतर्गत चावल आता है, चना और गेहूं रबी की फसल के अंतर्गत आता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आप सभी को।
चलिए अगले नंबर के 13वें नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए 13वां नंबर का सवाल क्या है आपका कि मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? यानी मोनाजाइट जो रेत है उसमें कौन सा खनिज पाया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन आपका है कि खनिज तेल पाया जाता है, यूरेनियम पाया जाता है, थोरियम पाया जाता है या कोयला। तो मोनाजाइट जो रेत है उसमें जो आपका पाया जाता है वह थोरियम पाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला नंबर देखिए 14 नंबर का क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर का कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है? यानी कच्चे माल के रूप में किसे प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन है प्लास्टिक, मोटर गाड़ी, सीमेंट या इसके अलावा एल्यूमिनियम होता है, ठीक है। तो देखिए आपका जो चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में जो प्रयोग किया जाता है कहाँ पे किया जाता है? तो वो किया जाता है सीमेंट बनाने में। कहाँ पे? सीमेंट। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला नंबर का देखिए 15 नंबर का सवाल क्या है आपका कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? यानी भारत से बेहतर किसकी स्थिति है? ऑप्शन है पाकिस्तान की, बांग्लादेश, श्रीलंका या नेपाल, ठीक है। तो जो ये भारत की क्या है, चारों पड़ोसी देश हैं। इसमें पूछ रहा है मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? तो भारत से बेहतर जो है आपका श्रीलंका का है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर का सवाल, चलिए सवाल देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका 16 नंबर का। देखिए यहाँ पे 16वां नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज धात्विक है? यहाँ पे धात्विक खनिज आपको बताना है। ऑप्शन है अभ्रक, कोयला, लौह अयस्क या चूना पत्थर, ठीक है। तो यहाँ पे जो धात्विक खनिज है जिसमें धातु पाया जाता है, तो देखिए लोहा क्या है आपका धातु है, तो यही क्या हो जाएगा, धात्विक खनिज हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 17 नंबर का। अब देखिए 17 नंबर का सवाल क्या है कि एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पाद में सम्मिलित है। मतलब एक वस्तु का अधिकांशतः प्रकृति में प्रक्रिया का उत्पाद कहाँ पे सम्मिलित है, ठीक है। देखिए ऑप्शन है प्रारंभिक क्षेत्र, दूसरा है द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र या सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र, ठीक है। तो इसका देखिए एक वस्तु का जो अधिकांशतः प्राकृतिक रूप से जो उत्पादन होता है, प्राकृतिक रूप से उत्पादन, जैसे कृषि का उत्पादन हो गया, ठीक है, कृषि उत्पादन हो गया, ये प्राथमिक रूप से है ना, किस रूप से है, प्राथमिक, ये प्रारंभिक क्षेत्र के अंतर्गत आ जाता है, अर्थात प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यानी आपको किस रूप में बताना था, प्राकृतिक प्रक्रिया में उत्पाद ज़्यादा होता है ना, तो प्राकृतिक से रूप से देखा जाए तो कृषि होता है, तो कृषि किस में आता है, प्रारंभिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसको याद रख सकते हैं इस प्रकार। अगला देखिए 18 नंबर का सवाल आपका क्या है एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है, यानी एंथ्रासाइट किससे संबंधित है? ऑप्शन है लौह अयस्क, बॉक्साइट हुआ, कोयला हुआ, सोना हुआ। ठीक है, यहाँ पे क्या बताना है? सोना हुआ। ठीक है, तो एंथ्रासाइट किससे संबंधित है? तो एंथ्रासाइट आपका कोयला से संबंधित है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए 19 नंबर का सवाल क्या है, निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई, यानी बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना किस सन में हुआ था? ये आपका हुआ था 1970 में। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए 20वां नंबर का सवाल। ठीक है, देखिए यहाँ पर क्या है 20 नंबर का, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है? ठीक है, तो देखिए ऑप्शन है रोजगार की शर्तें, आर्थिक गति की प्रकृति, उद्यमों का स्वामित्व या उद्यम में निजी श्रमिकों की संख्या। ठीक है, देखिए इसमें जो है प्रश्न पूछ रहा है कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों को वर्गीकरण जो है निम्नलिखित के किस आधार पर किया गया था। सार्वजनिक और जो निजी क्षेत्र है उसका वर्गीकरण जो किया गया था उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे टोटल 20 बहुविकल्पी जो प्रश्न थे जिसे OMR sheet पे आपको करना था, प्रत्येक जो एक एक नंबर का था वो कंप्लीट हो गया। चलिए अब अगले प्रश्नों को आपको बताते हैं। देखिए आपके सामने अब वर्णनात्मक प्रश्न स्टार्ट होता है यहाँ से। ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब। ठीक है, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न फर्स्ट रहेगा, जिससे आपको क्या करना है 80 शब्दों में देना है। और यहाँ पे प्रश्न देखिए प्रत्येक जो है 2 2 और 4 नंबर का प्रश्न है। प्रत्येक कितने नंबर का है? वर्णनात्मक फर्स्ट में जितने भी प्रश्न है प्रत्येक 4 नंबर के प्रश्न रहेंगे। अब यहाँ पे देखिए इन प्रश्नों को आपको बता देते हैं, इन प्रश्नों को आप एक जगह लिख के इन प्रश्नों को तैयार जरूर कर लीजिएगा। साथ में आपको क्या करेंगे कि मानचित्र वाले जो सवाल है इस पे आपको डिटेल में हल कराएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, पहले इन प्रश्नों को आप सभी को बता देते हैं, इन प्रश्नों को ध्यान से आप देख लीजिए सिर्फ, और इसे आप क्या कीजिएगा तैयार जरूर कर लीजिएगा। देखिए आपका पहला नंबर का इंपॉर्टेंट जो वायरल प्रश्न है क्या है कि 18वीं शताब्दी के अंत में भारत से कपड़ा निर्यात में गिरावट क्यों आई? दो कारण देना था। यदि आप इस प्रश्न का आंसर लिखते हैं तो टोटल 4 नंबर मिलेगा। अथवा में दिया है, या इस प्रश्न को कर सकते हैं या इसके अलावा इस प्रश्न को कीजिएगा। 19वीं शताब्दी के दौरान अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्रियों द्वारा बताए गए किन्हीं दो प्रवाहों को स्पष्ट कीजिए। ठीक है, ये दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना रहता है। अगला प्रश्न देख लीजिए कि अगला प्रश्न किस प्रकार से है और कौन सा प्रश्न आपको तैयार करना है। भारत में राजनीतिक क्षमता के विकेंद्रीकरण के पीछे क्या मूल सोच है? 4 नंबर का प्रश्न है। इसके अलावा अथवा में दिया है कि भारत में केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता के बंटवारे के किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख करना था। टोटल 4 नंबर का है। टोटल कितने नंबर का है? 4 नंबर का प्रश्न है। इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न करना है। तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इनको एक जगह लिख के इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है, आपको जो मानचित्र से संबंधित जो 20 नंबर का प्रश्न आता है वो बताने वाले हैं, आप लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तीसरा नंबर का प्रश्न देखिए कैसा बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है। एक संसाधन के रूप में मिट्टी के महत्व का उल्लेख करें तथा भारत में पाई जाने वाली किन्हीं दो प्रकार की मिट्टियों का वर्णन करना है, यानी मिट्टी के प्रकार के बारे में बताना है कि, और ये भी 4 नंबर का। अथवा हम देखिए अभ्रक की उपयोगिता बताइए एवं भारत में इसके किन्हीं दो उत्पादक राज्यों का उल्लेख कीजिए। टोटल 4 नंबर का। इन प्रश्नों को देख लीजिए आप जरूर से। अब देखिए अगला नंबर जो चौथा नंबर का है, राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय में विभेद कीजिए। देश की स्थिति की तुलना के लिए इनमें से कौन सी विधि बेहतर माना जाता है। टोटल 4 नंबर का प्रश्न है। विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं? विदेशी व्यापार को अनुकूल बनाने के लिए कोई दो सुझाव दीजिए। टोटल 4 नंबर का। देखिए अथवा लिखा रहता है तो दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न करना रहता है आपको बोर्ड के एग्जाम में, लेकिन आप इन सभी प्रश्नों को तैयार कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने वर्णनात्मक प्रश्न जो सेकेंड स्टार्ट होता है, प्रत्येक प्रश्न का जो उत्तर देना है कितने शब्दों में देना है, 150 शब्दों में देना है। अब देखिए इन प्रश्नों को बता देते हैं। और यहाँ पे वर्णनात्मक प्रश्न जो सेकेंड है जिसका आंसर 150 शब्दों में देना है, प्रत्येक 6-6 नंबर का। कितने नंबर का है? 6 नंबर का। अब यहाँ पे देखिए पांचवा नंबर का सवाल आपका क्या है कि सत्याग्रह का क्या अर्थ है, महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए 3 सत्याग्रह आंदोलन का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। तो महात्मा गांधी के जो द्वारा जो सत्याग्रह चलाया गया था, जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन, इसके बारे में आपको क्या करना है, इसके विश्लेषण के बारे में आपको बताना है। टोटल कितने नंबर का है? 6 नंबर का है। अब यहाँ पे दिया है अथवा में, ठीक है, तो दो देखिए अथवा में जब भी रहता है दो प्रश्न में से एक ही प्रश्न आपको करना है, ठीक है। अब यहाँ पे प्रश्न को देख लीजिए कि प्रश्न आपका क्या है, असहयोग आंदोलन कब चलाया गया, तो इस आंदोलन के किन्हीं दो कारणों की विवेचना कीजिए। तो असहयोग आंदोलन आप सभी को पता है कब चलाया गया था, तो 1920 में चलाया गया था, ठीक है। टोटल 6 नंबर का ये प्रश्न है। इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न करना है आपको। अब चलिए अगले नंबर के प्रश्न को बता देते हैं, जिस कौन से प्रश्न आपको तैयार करना है। यहाँ पे देखिए आपका छठवां नंबर का सवाल है कि भारतीय समाज में जाति प्रथा अभी भी प्रचलित है, इसके क्या कारण है, इसको समाप्त करने के दो उपाय आपको बताना है। अथवा में कि भारत में महिलाओं के प्रति भेदभाव के तरीकों को वर्णन कीजिए। टोटल 6 नंबर का प्रश्न है। अब देखिए अगले प्रश्न को आप कौन सा तैयार करना है, देखिए इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा कि गन्ने की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए तथा भारत में इसके किन्हीं 3 उत्पादक राज्यों का उल्लेख कीजिए। टोटल 6 नंबर का, ठीक है। अगला देखिए आपका प्रश्न है कि भूक्षरण से आप क्या समझते हैं, इसे रोकने के लिए कोई 4 उपाय आपको बताना है। टोटल 6 नंबर का। तो जितने भी अथवा वाला सवाल है इसमें से दो ही प्रश्न आप एक ही प्रश्न करना रहता है, दो प्रश्न में से एक प्रश्न ही आपको करना रहता है।
अगला 8वां नंबर का सवाल देखिए क्या है कि प्राथमिक एवं द्वितीय क्षेत्रों की विशेषता की विवेचना करना है, या इसके अलावा आपको क्या करना है कि असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की समस्याओं का विवेचना करना है। टोटल 6 नंबर। देखिए जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय, इस प्रश्नों को आप पूरे प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिएगा, यही बोर्ड के एग्जाम में आएगा। जितने भी पेपर करा रहे हैं उसे जरूर तैयार कीजिए। अब चलिए मानचित्र से संबंधित जो सवाल है, ठीक है, देखिए मानचित्र से संबंधित जो सवाल है इसको आपको पूरा हल कराते हैं और मानचित्र पे भर के आपको हल कराएंगे, ठीक है। देखिए मानचित्र से संबंधित जो सवाल है इसमें दो प्रश्न रहेंगे, 9A और 9B रहेगा, जिसे मानचित्र पे दो मानचित्र आपको बोर्ड के एग्जाम मिलेगा उस पर भरना रहेगा। 9A में है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में डॉट चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाइए। सही नाम यदि आप लिखते हैं तो उसके लिए 1/2 नंबर मिलेगा और सही अंकन यदि मानचित्र पर करते हैं तो उसके लिए 1/2 नंबर मिलने वाला है। टोटल आपको 5 प्रश्न देगा, 5 प्रश्न 5 नंबर के रहेंगे, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पे पहला नंबर का सवाल है, इसको आप मानचित्र पे कैसे भरेंगे आपको पूरा भर के बताते हैं। देखिए वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था, ठीक है। तो देखिए 1920 में जो अधिवेशन हुआ था तो कहाँ पे हुआ था, तो इसे उत्तर पुस्तिका पे आप लिख सकते हैं, पहले कोलकाता में हुआ था, कलकत्ता, ठीक है, कलकत्ता लिखिए या कोलकाता लिखिए। ये कहाँ पे हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। अब देखिए इसे कैसे भरेंगे, तो देखिए कलकत्ता जो पड़ता है आपको कहाँ पे पड़ता है, पश्चिम बंगाल में पड़ता है। तो इसे उत्तर पुस्तिका पे लिखेंगे, इस तरह लिखते हैं तो 1/2 नंबर मिलेगा। और इसे देखिए मानचित्र पे कैसे भरेंगे, तो देखिए ये आपका है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। देखिए ये है आपका पश्चिम बंगाल, बगल में है ये है आपका क्या है, पश्चिम बंगाल है। इस पे आपको 9A का, देखिए यहाँ से 9A का पहला जवाब क्या था, कलकत्ता या कोलकाता, चलिए लिख सकते हैं, कोलकाता लिखिएगा या कलकत्ता लिखिएगा, कोलकाता या कलकत्ता, ठीक है, लिख सकते हैं। तो देखिए आपका पहला जवाब क्या हो जाएगा, इस तरह भरना है। अब चलिए दूसरे नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहां महात्मा गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा था। तो कहाँ पे तोड़ा था महात्मा गांधी जी ने नमक कानून? तो तोड़े थे डांडी में। कहाँ पे? डांडी में। और ये डांडी पड़ता कहाँ पे? गुजरात में, ठीक है, गुजरात में। चलिए अब देखिए, अब गुजरात आपको दिखाते हैं मानचित्र में कहाँ पे गुजरात है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। देखिए यह है आपके सामने मानचित्र, यह आपका राजस्थान, यह है आपका गुजरात, और यहाँ पे पड़ता है आपका क्या, डांडी, ठीक है। तो यहाँ से आपको भरना है, तो ये कौन सा है, 9, कौन सा है, 9A का सेकेंड वाला, कौन सा है, सेकेंड वाला है। और ये पड़ेगा आपका कौन सा, डांडी, यहाँ पे लिखा है आपको डांडी, ठीक है। जो महात्मा गांधी जी ने डांडी यात्रा शुरू की था वहीं से नमक कानून आपका तोड़ा गया था। तो ये कहाँ पे है आपका, डांडी में। तो इस प्रकार से आपको मानचित्र भरना है। देखिए अगला नंबर का प्रश्न क्या है, तीसरा नंबर का देखिए, ठीक है। देखिए तीसरा नंबर का है कि वह स्थान जहां जालियांवाला बाग की घटना घटी थी, कहाँ पे घटी थी? तो अमृतसर में। कहाँ पे हुआ था? अमृतसर। और अमृतसर पड़ता कहाँ पे? पंजाब में, ठीक है। ये कहाँ पे पड़ता है? पंजाब में, ठीक है। तो देखिए अब इसे कैसे भरेंगे, यहाँ पे देखिए 9A का, देखिए यहाँ पे क्या है, अमृतसर भरना है ना। तो देखिए अमृतसर पंजाब कहाँ पे पड़ता है, तो ये वाला भाग जो पंजाब है यहाँ पे क्या करेंगे, ऐसे खींचेंगे। ये 9A का कौन सा है, 9A का तीसरा नंबर है ना, यहाँ पे तीसरा नंबर इस तरह दिखा दीजिएगा। और दिखाने के बाद यहाँ पे क्या लिख दीजिएगा, अमृतसर, अमृतसर, इस तरह अमृतसर लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का प्रश्न क्या है आपका, चौथा नंबर का, कि वह स्थान जहां महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, यानी किसान सत्याग्रह आंदोलन कहाँ पे हुआ था, तो ये आपको भरना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका किसान सत्याग्रह कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका कहाँ पे, खेड़ा में। कहाँ पे हुआ था? खेड़ा में। और ये खेड़ा पड़ता कहाँ पे है, तो ये पड़ता है आपका गुजरात में। कहाँ पे है? गुजरात में, ठीक है। तो किसान सत्याग्रह कहाँ पे हुआ था? खेड़ा में। और कहाँ पड़ता है? गुजरात में। तो यहाँ पे देखिए खेड़ा है कहाँ पे, तो ये देखिए आपका गुजरात है और यहाँ पे पड़ता है आपका खेड़ा, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या करेंगे, 9A का कौन सा नंबर था, चौथा ना, किसान सत्याग्रह, यहाँ पे लिख दीजिएगा खेड़ा, ठीक। इस प्रकार से आपको भर लेना है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है कि वह जिला जहां चौरी चौरा की घटना घटी थी, चौरी चौरा घटना कहाँ पे घटी थी? गोरखपुर से, गोरखपुर, ठीक है। सिर्फ आपको इतना ही लिखना है। कहाँ पे पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। ये आपको इसलिए बता रहे हैं उत्तर प्रदेश के साथ में आपको पता रहेगा मानचित्र में भरना कहाँ पे है। गोरखपुर, चौरी चौरा हत्याकांड कहाँ पे हुआ था? गोरखपुर में। अब देखिए ये मानचित्र में कैसे भरेंगे, तो ये आपका उत्तर प्रदेश और यहाँ पे मान लीजिए आपका गोरखपुर पड़ता है, कहाँ पे? ये गोरखपुर। और ये 9A का कौन सा नंबर, पांचवा नंबर है ना, ये पांचवा नंबर है, ये पांचवा नंबर हो गया। और यहाँ पे लिख दीजिएगा गोरखपुर, गोरखपुर, ठीक। देखिए इस प्रकार से आप 5 प्रश्न को यदि भरते हैं तो एग्जामिनर जैसे ही देखेगा इस पर तुरंत आपको 5 नंबर देगा, है ना। प्रत्येक प्रश्न के लिए 1 नंबर तुरंत देगा और तुरंत आपको दे के आगे बढ़ जाएगा। तो जैसे भरें इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में मानचित्र को भरिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे 9A हुआ। अब चलिए 9B के प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका 9B है, ठीक है। अब यहाँ पे इसका निर्देश दिया गया है कि दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए, ठीक है। पहला आपका है कि उत्तर प्रदेश की राजधानी को सी चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो देखिए इसको मानचित्र पे आप कैसे दिखाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है।
अब यहाँ पे उत्तर प्रदेश कहाँ पे पड़ता है, तो देखिए ये है आपका उत्तर प्रदेश। इसमें उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ पे है, तो पहले तो ये पता होना चाहिए। उत्तर प्रदेश की राजधानी आपका लखनऊ है। कहाँ पे है? लखनऊ। अब देखिए लखनऊ कैसे भरेंगे, तो देखिए ये आपका है उत्तर प्रदेश और यहाँ पे आपका क्या है, उत्तर प्रदेश है। तो यहाँ पे क्या भर सकते हैं, 9B का पहला नंबर है और यहाँ पे लिख दीजिएगा लखनऊ, लखनऊ। ठीक है, इस प्रकार से भर लीजिएगा। अगला है कि दक्षिण भारत के एक प्रमुख नदी का नाम, यानी दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी का नाम, तो आपको याद होना चाहिए कि दक्षिण भारत में जैसे गोदावरी हो गया, कावेरी हो गया, ठीक है, तो इस प्रकार से आप भर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर कावेरी नदी भरते हैं। तो दक्षिण भारत की एक नदी कौन सी है, तो कावेरी नदी। और कावेरी नदी कहाँ पे पड़ता है, तो देखिए भरेंगे इसे कैसे, और देखिए इस चिन्ह द्वारा भरना है ना, तो यहाँ पे देखिए ये तमिलनाडु में पड़ता है। कहाँ से जाती है कावेरी नदी? तमिलनाडु। तो ये देख लीजिए आपका तमिलनाडु है। तमिलनाडु में वाई चिन्ह द्वारा दिखाना है, तो इस तरह भराइएगा, इससे कोष्टक में इस पर भर लीजिएगा। और यहाँ पे क्या दिखाइएगा, 9B का कौन सा है, सेकेंड नंबर है, और यहाँ पे लिख दीजिए कावेरी नदी। क्या लिखेंगे? कावेरी नदी। ठीक है, इस प्रकार से आप भर लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए अगले नंबर, ये कौन सा था, तीसरा नंबर था ना, ये तीसरा नंबर का भर दिए फ्रेंड्स ना, तो यहाँ पे तीसरा नंबर डाल दीजिएगा। देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का था, तीसरा नंबर डाल दीजिएगा। अभी देखिए यहाँ पे ये बचा है दूसरा नंबर का सवाल कि नर्मदा नदी पर बना एक बांध बराबर चिन्ह द्वारा दिखाना है, यानी नर्मदा नदी पर एक बना बांध। देखिए नर्मदा नदी पर बना बांध कौन सा है? सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध। ठीक है, सरदार सरोवर बांध। अब सरदार सरोवर बांध है कहाँ पे? तो ये है आपका गुजरात में, सरदार सरोवर बांध गुजरात में। तो देखिए नर्मदा नदी पर बना बांध आपको दिखाना है। देखिए नर्मदा नदी देखिए यहाँ से गुजरता है और ये कहाँ पे गिरता है, यहाँ पे आके गिर जाता है। तो ये देखिए आपका गुजरात है और यहाँ पे किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो बराबर चिन्ह है ना, तो यहाँ पे इस प्रकार से बराबर चिन्ह दीजिएगा, इसे कोष्टक में घेर लीजिएगा और इसे इस तरह करके 9B का सेकेंड वाला ये कौन सा है, सेकेंड नंबर है, और यहाँ पे लिख दीजिएगा सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध। ठीक है, भर लिए इस तरह। अगला प्रश्न देखिए, ये तो भर दिए तीसरे नंबर का। चौथा नंबर का देखिए, भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना है, यानी कि जूट उत्पादक राज्य कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे जूट उत्पादक राज्य आपका पश्चिम बंगाल, कौन सा है? पश्चिम बंगाल। और पश्चिम बंगाल अभी आपको बताए थे, चलिए भरते हैं पश्चिम बंगाल में। देखिए ये पश्चिम बंगाल है कहाँ पे, तो ये है आपका पश्चिम बंगाल, जहाँ पे जूट का उत्पादन होता है। तो आप इस प्रकार देखिए इस चिन्ह द्वारा दिखाना है ना, तो इस चिन्ह बनाइएगा इसमें, और यहाँ से आप क्या कीजिएगा, 9B का कौन सा है, 9B का चौथा नंबर है, चौथा नंबर, और यहाँ पे लिख दीजिएगा पश्चिम बंगाल। क्या लिखेंगे? पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, इस तरह लिख लीजिएगा, ठीक है। अब चलिए एक प्रश्न और देखते हैं जो बचा है आपका पांचवा नंबर का, कि भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र चिन्ह द्वारा दिखाना है, ठीक है। भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र, तो देखिए आपका एक तारापुर क्या है, तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है, और ये कहाँ पे पड़ता है? तो महाराष्ट्र में पड़ता है। कहाँ पे? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो ये आपको महाराष्ट्र लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपको आंसर में इतना लिखना है। आप साथ में ये इसलिए बता रहे हैं कि आपको पता होना चाहिए कि तारापुर जो परमाणु ऊर्जा केंद्र है कहाँ पे, ठीक है। तो देखिए हम महाराष्ट्र में है, तो देखिए महाराष्ट्र कहाँ पे, ये है आपका महाराष्ट्र। यहाँ पे क्या कीजिएगा आप, इस चिन्ह द्वारा दिखाना है ना, इस तरह करके, और इस तरह इसको घेर लीजिएगा, और यहाँ पे 9B है, 9B का कौन सा है, पांचवा नंबर है, और यहाँ पे तारापुर भर लीजिएगा, तारापुर, ठीक है। इस प्रकार से यदि मानचित्र में भरते हैं तो आपको इस पे भी टोटल क्या मिलेगा, 5 नंबर मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा? टोटल 5। इस प्रकार से 5 5 10 नंबर आपको आसानी से मानचित्र से संबंधित प्रश्न मिल जाएंगे, ठीक है। तो जितने भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न बताए हैं आप उन प्रश्नों को बता देते हैं। देखिए यहाँ पे स्टार्टिंग के जो 15 मिनट रहता है आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए समय मिलेगा। इसके अलावा कुछ इसके मुख्य जो निर्देश दिए गए वो आपको बता देते हैं। देखिए इसमें खंड अ और खंड ब दो भाग रहेंगे। खंड अ में 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और उस OMR sheet पर आप सभी को हल करना रहेगा, ठीक है। खंड अ के जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे उसे आप OMR sheet पर तो हल करना है और उसमें किसी प्रकार का आपको काटना नहीं है, ना इरेजर ना वाइटनर का प्रयोग करना है। इसके अलावा खंड ब जो है उसमें 50 अंक के वर्णनात्मक प्रश्न रहेंगे जो दो भाग में बटे रहेंगे, वर्णनात्मक फर्स्ट और वर्णनात्मक सेकंड रहेगा। और इसमें खंड ब में आपको क्या करना है कि सभी उत्तर को अपने उत्तर पुस्तिका पर लिखना है। और इसमें मानचित्र से संबंधित प्रश्न भी रहते हैं। एक यहाँ पे पॉइंट, इस पॉइंट को देखिएगा, मानचित्र से संबंधित प्रश्न 9A और 9B रहेगा, ठीक है। मानचित्र से संबंधित टोटल 10 नंबर के प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए इस प्रश्न पत्र का पूरा प्रश्न पत्र को आप देख लीजिए जो आपको हल कराने वाले हैं, और साथ में आप सभी को मानचित्र से संबंधित जितने भी प्रश्न रहते हैं आप सभी को मानचित्र में पूरा हल करके आपको बताने वाले हैं, ठीक है। इस तरह मानचित्र पे आपको भरेंगे तो आप वीडियो को लास्ट तक फ्रेंड जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए पहले नंबर के प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है आपका, कुछ इंस्ट्रक्शन लिखा है जो आपको अभी बताया ना वही चीज़ यहाँ पे इंग्लिश में लिखा है, तो यहाँ पे इसको आपको छोड़ देना है। आगे आप बढ़ के थोड़ा सा नीचे आएंगे प्रश्न पत्र में, तो यहाँ पे खंड अ लिखा है, ठीक है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे? 20 बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे और प्रत्येक एक एक नंबर का रहेगा।
यहाँ पे देखिए आपका पहला नंबर का सवाल क्या है, निम्नलिखित नेताओं में से किसने एक गुप्त संगठन यंग इटली बनाया। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का आंसर आपको पहले से पता हो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, देखिए यहाँ पे इसका पहला ऑप्शन है कि विक्टर इमैनुअल द्वितीय थे, जोसेफे मेसिनी थे, या काउंट काउर थे, या जूसेपे गैरिबाल्डी थे। ठीक है, तो देखिए यंग इटली जो संगठन था उसको निर्माण किसने किया था, तो उसने किया था जूसेपे मेसिनी ने। इस प्रश्न का सही जवाब ए बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यही प्रश्न को इंग्लिश में दिया है, तो इंग्लिश वाले जितने भी प्रश्न रहेंगे आपको छोड़ना है, सिर्फ हिंदी में जो लिखा रहेगा उसी को हल करना है। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, दूसरा नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से इसे 1871 में जर्मन का प्रथम सम्राट घोषित किया गया था। ठीक है, ऑप्शन कैसर विलियम प्रथम को, विलियम द्वितीय को, फ्रेडरिक विल्हेम प्रथम को, ऑटोवान बिस्मार्क को। ठीक है, देखिए 1871 में जर्मन का जो प्रथम सम्राट घोषित किया गया था वो कैसर विलियम प्रथम को घोषित किया गया था। किसको किया गया था? कैसर विलियम प्रथम को। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए तीसरा नंबर का, देखिए 1779 में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था। ठीक है, ऑप्शन है सीमित राजतंत्र था, असीमित राजतंत्र था, कुलीन तंत्र था, लोकतंत्र था। ठीक है, देखिए इस प्रश्न का आपका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा कि 1789 में फ्रांस में किस प्रकार का शासन था, तो कैसा शासन था? असीमित राजतंत्र था। ठीक है, अगला देखिए चौथा नंबर का देखिए प्रश्न क्या है आपका कि ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का क्या कारण था। जो कार्न कानून जो ब्रिटेन में लागू हुआ था उसको समाप्त करने का मुख्य कारण क्या था। ठीक है, ऑप्शन है जनसंख्या में वृद्धि था, कृषि उत्पादों में अधिकता, कार्न आयात पर नियंत्रण था, उद्योगपति एवं शहरी लोगों का विरोध था। ठीक है, देखिए इस प्रश्न का जो ब्रिटेन में कार्न कानून समाप्त करने का मुख्य उद्देश्य जो था आपका, वो आपका था कार्न आयात। ठीक है, जो कार्न आयात पर नियंत्रण जो था उसे उसी के कारण क्या था आपको कार्न कानून समाप्त किया गया, कार्न आयात पर नियंत्रण के कारण। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, पांचवा नंबर का, ध्यान दीजिएगा, 1944 में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? ठीक है, ब्रेटन वुड्स सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ऑप्शन है आपका कि ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, भारत। तो 1944 ईस्वी में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन जो था आयोजित कहाँ पे किया गया था? तो वो किया गया था अमेरिका में। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला छठवां नंबर का देखिए आप प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा संघीय सूची में है? यानी संघीय सूची मतलब केंद्र की सूची जो है ना, तीन प्रकार की सूची आपका होता है। तो संघीय सूची में यहाँ पे पूछा है आपका, तो एक है प्रतिरक्षा, कृषि, शिक्षा, व्यापार। ठीक है, तो देखिए संघीय सूची के अंतर्गत कौन सा आता है? तो प्रतिरक्षा आता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए संघीय सूची के अंतर्गत प्रतिरक्षा कहिएगा या रक्षा कहिएगा, ये संघ सूची का विषय है। इसके अलावा देखिए एक शिक्षा, इसको याद रखिएगा, समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है, ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। इसके अलावा जो कृषि है ये आपका राज्य सूची के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? राज्य सूची के अंतर्गत आता है। तो इसको याद रखिएगा। यहाँ संघ सूची का विषय क्या है? प्रतिरक्षा। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, देखिए सातवां नंबर का, ठीक है, श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है ना, श्रीलंका जो उसमें कौन सा बहुसंख्यक वर्ग पाया जाता है? तो ऑप्शन है तमिल पाया जाता है, ईसाई, सिन्हली या मुस्लिम। यहाँ पे देखिए श्रीलंका, श्रीलंका में कौन सा बहुसंख्यक वर्ग है आपका? तो सिन्हली है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए आठवां नंबर का कि निम्नलिखित देशों में से कहाँ संघात्मक शासन नहीं है। यहाँ पे संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं है ये बताना आपको। तो भारत, बेल्जियम, संयुक्त राज्य अमेरिका, श्रीलंका। ठीक है, तो संघात्मक शासन कहाँ पे नहीं है? तो संघात्मक शासन आपका बेल्जियम में नहीं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि संघात्मक शासन कहाँ नहीं है? तो बेल्जियम में नहीं है। ठीक है, अगला देखिए नौवां नंबर का सवाल क्या है आपका कि महात्मा गांधी का विचार था, यानी महात्मा गांधी जी का विचार क्या था? ऑप्शन है धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता, धर्म का राजनीति से कोई संबंध नहीं है, धर्म और राजनीति अलग अलग है, या इनमें से कोई नहीं। तो महात्मा गांधी जी का विचार क्या था? तो महात्मा गांधी जी का जो विचार था ये था आपका कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। महात्मा गांधी जी का विचार क्या था? धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए 10वां नंबर का सवाल आपका क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र से संबंधित है। ठीक है, यानी लोकतंत्र से संबंधित आपको बताना है। ठीक है, यहाँ पे देखिए पारदर्शी शासन, वैध शासन, उत्तरदायी शासन या इनमें से सभी। तो लोकतंत्र से जो संबंधित है आपका पारदर्शी शासन भी है, वैध शासन भी है, उत्तरदायी शासन भी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल आपका क्या है, 11 नंबर का देखिए। ठीक है, 11वां नंबर का देखिए सवाल आपका है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सीढ़ीदार खेती की जाती है, यानी सीढ़ीदार खेती कहाँ पे की जाती है। ऑप्शन है हरियाणा में की जाती है, पंजाब में, उत्तराखंड में या उत्तर प्रदेश में। ठीक है, तो देखिए जो सीढ़ीदार खेती, इसे हम सोपानी खेती के नाम से जानते हैं, सोपानी खेती के नाम से भी जानते हैं। तो सीढ़ीदार खेती कहाँ पे की जाती है? तो आपका उत्तर प्रदेश, सॉरी दोस्तों, उत्तराखंड में किया जाता है। कहाँ पे? तो सीढ़ीदार जो खेती है उत्तराखंड में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है आपका। अगला देखिए 12वां नंबर का सवाल क्या है आपका, यहाँ पे देखिए 12 नंबर कि निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है। आपको यहाँ पे बताना है कि रबी की फसल क्या है। चावल, ठीक है, मोटे अनाज, चना, कपास। यहाँ पे कौन सा फसल बताना है आपको? रबी की फसल। तो रबी की फसल के अंतर्गत क्या आ जाएगा? तो चावल जो होता है रबी की फसल के अंतर्गत आता है। ठीक है, यहाँ पे क्या है फ्रेंड्स, रबी की फसल ना, यहाँ पे रबी की फसल ये नहीं होगा ना, रबी की फसल चना में आता है। क्या आता है? चना। जैसे चना हो गया, गेहूं हो गया, ठीक है, ये रबी की फसल के अंतर्गत चना आता है। इसके साथ आप याद रखिए गेहूं भी आता है। क्या होता है? गेहूं भी आता है। जबकि ये चना जो चावल जो होता है आपका खरीफ की फसल के अंतर्गत आता है। किसके फसल के अंतर्गत? खरीफ। तो खरीफ के फसल के अंतर्गत चावल आता है, चना और गेहूं रबी की फसल के अंतर्गत आता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आप सभी को। चलिए अगले नंबर के 13वें नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए 13वां नंबर का सवाल क्या है आपका कि मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है, यानी मोनाजाइट जो रेत है उसमें कौन सा खनिज पाया जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपका है कि खनिज तेल पाया जाता है, यूरेनियम पाया जाता है, थोरियम पाया जाता है या कोयला। तो मोनाजाइट जो रेत है उसमें जो आपका पाया जाता है वह थोरियम पाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला नंबर देखिए 14 नंबर का क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर का कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, यानी कच्चे माल के रूप में किसे प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन है प्लास्टिक, मोटर गाड़ी, सीमेंट या इसके अलावा एल्यूमिनियम होता है। ठीक है, तो देखिए आपका जो चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में जो प्रयोग किया जाता है कहाँ पे किया जाता है? तो वो किया जाता है सीमेंट बनाने में। कहाँ पे? सीमेंट। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला नंबर का देखिए 15 नंबर का सवाल क्या है आपका कि निम्नलिखित पड़ोसी देशों में से मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है? यानी भारत से बेहतर किसकी स्थिति है? ऑप्शन है पाकिस्तान की, बांग्लादेश, श्रीलंका या नेपाल। ठीक है, तो जो ये भारत की क्या है, चारों पड़ोसी देश हैं। इसमें पूछ रहा है मानव विकास के लिहाज से किस देश की स्थिति भारत से बेहतर है, तो भारत से बेहतर जो है आपका श्रीलंका का है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, अगला नंबर का सवाल, चलिए सवाल देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, 16 नंबर का। देखिए यहाँ पे 16वां नंबर का, निम्नलिखित में से कौन सा खनिज धात्विक है? यहाँ पे धात्विक खनिज आपको बताना है। ऑप्शन है अभ्रक, कोयला, लौह अयस्क या चूना पत्थर। ठीक है, तो यहाँ पे जो धात्विक खनिज है जिसमें धातु पाया जाता है, तो देखिए लोहा क्या है आपका धातु है, तो यही क्या हो जाएगा, धात्विक खनिज हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 17 नंबर का। अब देखिए 17 नंबर का सवाल क्या है कि एक वस्तु का अधिकांशतः प्राकृतिक प्रक्रिया से उत्पाद में सम्मिलित है। मतलब एक वस्तु का अधिकांशतः प्रकृति में प्रक्रिया का उत्पाद कहाँ पे सम्मिलित है। ठीक है, देखिए ऑप्शन है प्रारंभिक क्षेत्र, दूसरा है द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र या सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र। ठीक है, इसका देखिए एक वस्तु का जो अधिकांशतः प्राकृतिक रूप से जो उत्पादन होता है, प्राकृतिक रूप से उत्पादन, जैसे कृषि का उत्पादन हो गया, ठीक है, कृषि उत्पादन हो गया, ये प्राथमिक रूप से है ना, किस रूप से है, प्राथमिक, ये प्रारंभिक क्षेत्र के अंतर्गत आ जाता है, अर्थात प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यानी आपको किस रूप में बताना था, प्राकृतिक प्रक्रिया में उत्पाद ज़्यादा होता है ना, तो प्राकृतिक से रूप से देखा जाए तो कृषि होता है, तो कृषि किस में आता है, प्रारंभिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है, इसको याद रख सकते हैं इस प्रकार। अगला देखिए 18 नंबर का सवाल आपका क्या है, एंथ्रासाइट का संबंध निम्नलिखित में से किस खनिज से है? यानी एंथ्रासाइट किससे संबंधित है? ऑप्शन है लौह अयस्क, बॉक्साइट हुआ, कोयला हुआ, सोना हुआ। ठीक है, यहाँ पे क्या बताना है, सोना हुआ। ठीक है, तो एंथ्रासाइट किससे संबंधित है? तो एंथ्रासाइट आपका कोयला से संबंधित है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए 19 नंबर का सवाल क्या है, निम्नलिखित में से किस वर्ष बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना हुई? यानी बांग्लादेश ग्रामीण बैंक की स्थापना किस सन में हुआ था? ये आपका हुआ था 1970 में। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए 20वां नंबर का सवाल। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या है 20 नंबर का, सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर निर्धारित किया जाता है? ठीक है, तो देखिए ऑप्शन है रोजगार की शर्तें, आर्थिक गति की प्रकृति, उद्यमों का स्वामित्व या उद्यम में निजी श्रमिकों की संख्या। ठीक है, देखिए इसमें जो है प्रश्न पूछ रहा है कि सार्वजनिक और निजी क्षेत्र को वर्गीकरण जो है निम्नलिखित के किस आधार पर किया गया था। सार्वजनिक और जो निजी क्षेत्र है उसका वर्गीकरण जो किया गया था उद्यमों के स्वामित्व के आधार पर किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे टोटल 20 बहुविकल्पी जो प्रश्न थे जिसे OMR sheet पे आपको करना था, प्रत्येक जो एक एक नंबर का था वो कंप्लीट हो गया। चलिए अब अगले प्रश्नों को आपको बताते हैं। देखिए आपके सामने अब वर्णनात्मक प्रश्न स्टार्ट होता है यहाँ से। ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब, ठीक है, जिसमें वर्णनात्मक प्रश्न फर्स्ट रहेगा, जिससे आपको क्या करना है 80 शब्दों में देना है। और यहाँ पे प्रश्न देखिए प्रत्येक जो है 2 2 और 4 नंबर का प्रश्न है। प्रत्येक कितने नंबर का है? वर्णनात्मक फर्स्ट में जितने भी प्रश्न है प्रत्येक 4 नंबर के प्रश्न रहेंगे। अब यहाँ पे देखिए इन प्रश्नों को आपको बता देते हैं। इन प्रश्नों को आप एक जगह लिख के इन प्रश्नों को तैयार जरूर कर लीजिएगा। साथ में आपको क्या करेंगे कि मानचित्र वाले जो सवाल है इस पे आपको डिटेल में हल कराएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, पहले इन प्रश्नों को आप सभी को बता देते हैं। इन प्रश्नों को ध्यान से आप देख लीजिए सिर्फ, और इसे आप क्या कीजिएगा तैयार जरूर कर लीजिएगा। देखिए आपका पहला नंबर का इंपॉर्टेंट जो वायरल प्रश्न है क्या है कि 18वीं शताब्दी के अंत में भारत से कपड़ा निर्यात में गिरावट क्यों आई, दो कारण देना था। यदि आप इस प्रश्न का आंसर लिखते हैं तो टोटल 4 नंबर मिलेगा। अथवा में दिया है, या इस प्रश्न को कर सकते हैं या इसके अलावा इस प्रश्न को कीजिएगा। 19वीं शताब्दी के दौरान अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्रियों द्वारा बताए गए किन्हीं दो प्रवाहों को स्पष्ट कीजिए। ठीक है, ये दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न आपको करना रहता है। अगला प्रश्न देख लीजिए कि अगला प्रश्न किस प्रकार से है और कौन सा प्रश्न आपको तैयार करना है। भारत में राजनीतिक क्षमता के विकेंद्रीकरण के पीछे क्या मूल सोच है, 4 नंबर का प्रश्न है। इसके अलावा अथवा में दिया है कि भारत में केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता के बंटवारे के किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख करना था। टोटल 4 नंबर का है। टोटल कितने नंबर का है, 4 नंबर का प्रश्न है। इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न करना है। तो जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इनको एक जगह लिख के इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है, आपको जो मानचित्र से संबंधित जो 20 नंबर का प्रश्न आता है वो बताने वाले हैं, आप लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। तीसरा नंबर का प्रश्न देखिए कैसा बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है। एक संसाधन के रूप में मिट्टी के महत्व का उल्लेख करें तथा भारत में पाई जाने वाली किन्हीं दो प्रकार की मिट्टियों का वर्णन करना है, यानी मिट्टी के प्रकार के बारे में बताना है कि, और ये भी 4 नंबर का। अथवा हम देखिए अभ्रक की उपयोगिता बताइए एवं भारत में इसके किन्हीं दो उत्पादक राज्यों का उल्लेख कीजिए। टोटल 4 नंबर का। इन प्रश्नों को देख लीजिए आप जरूर से। अब देखिए अगला नंबर जो चौथा नंबर का है, राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय में विभेद कीजिए। देश की स्थिति की तुलना के लिए इनमें से कौन सी विधि बेहतर माना जाता है। टोटल 4 नंबर का प्रश्न है। विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं? विदेशी व्यापार को अनुकूल बनाने के लिए कोई दो सुझाव दीजिए। टोटल 4 नंबर का। देखिए अथवा लिखा रहता है तो दोनों प्रश्नों में से कोई एक ही प्रश्न करना रहता है आपको बोर्ड के एग्जाम में, लेकिन आप इन सभी प्रश्नों को तैयार कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने वर्णनात्मक प्रश्न जो सेकेंड स्टार्ट होता है, प्रत्येक प्रश्न का जो उत्तर देना है कितने शब्दों में देना है, 150 शब्दों में देना है। अब देखिए इन प्रश्नों को बता देते हैं। और यहाँ पे वर्णनात्मक प्रश्न जो सेकेंड है जिसका आंसर 150 शब्दों में देना है, प्रत्येक 6-6 नंबर का है। कितने नंबर का है? 6 नंबर का। अब यहाँ पे देखिए 5वां नंबर का सवाल आपका क्या है कि सत्याग्रह का क्या अर्थ है, महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए 3 सत्याग्रह आंदोलन का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। तो महात्मा गांधी के जो द्वारा जो सत्याग्रह चलाया गया था, जैसे सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन, असहयोग आंदोलन, इसके बारे में आपको क्या करना है, इसके विश्लेषण के बारे में आपको बताना है। टोटल कितने नंबर का है? 6 नंबर का है। अब यहाँ पे दिया है अथवा में, ठीक है, तो दो देखिए अथवा में जब भी रहता है दो प्रश्न में से एक ही प्रश्न आपको करना है, ठीक है। अब यहाँ पे प्रश्न को देख लीजिए कि प्रश्न आपका क्या है, असहयोग आंदोलन कब चलाया गया, तो इस आंदोलन के किन्हीं दो कारणों की विवेचना कीजिए। तो असहयोग आंदोलन आप सभी को पता है कब चलाया गया था, तो 1920 में चलाया गया था, ठीक है। टोटल 6 नंबर का ये प्रश्न है। इन दोनों प्रश्नों में से कोई एक प्रश्न करना है आपको। अब चलिए अगले नंबर के प्रश्न को बता देते हैं, जिस कौन से प्रश्न आपको तैयार करना है। यहाँ पे देखिए आपका 6वां नंबर का सवाल है कि भारतीय समाज में जाति प्रथा अभी भी प्रचलित है, इसके क्या कारण है, इसको समाप्त करने के दो उपाय आपको बताना है। अथवा में कि भारत में महिलाओं के प्रति भेदभाव के तरीकों को वर्णन कीजिए। टोटल 6 नंबर का प्रश्न है। अब देखिए अगले प्रश्न को आप कौन सा तैयार करना है, देखिए इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा कि गन्ने की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन कीजिए तथा भारत में इसके किन्हीं 3 उत्पादक राज्यों का उल्लेख कीजिए। टोटल 6 नंबर का, ठीक है। अगला देखिए आपका प्रश्न है कि भूक्षरण से आप क्या समझते हैं, इसे रोकने के लिए कोई 4 उपाय आपको बताना है। टोटल 6 नंबर का। या जितने भी अथवा वाला सवाल है इसमें से दो ही प्रश्न आप एक ही प्रश्न करना रहता है, दो प्रश्न में से एक प्रश्न ही आपको करना रहता है। अगला 8वां नंबर का सवाल देखिए क्या है कि प्राथमिक एवं द्वितीय क्षेत्रों की विशेषता की विवेचना करना है, या इसके अलावा आपको क्या करना है कि असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों की समस्याओं का विवेचना करना है। टोटल 6 नंबर। देखिए जितने भी प्रश्न आपको बताए हैं दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय, तो इस प्रश्नों को आप पूरे प्रश्नों को जरूर तैयार कर लीजिएगा, यही बोर्ड के एग्जाम में आएगा। जितने भी पेपर करा रहे हैं उसे जरूर तैयार कीजिए। अब चलिए मानचित्र से संबंधित जो सवाल है, ठीक है, देखिए मानचित्र से संबंधित जो सवाल है इसको आपको पूरा हल कराते हैं और मानचित्र पे भर के आपको हल कराएंगे, ठीक है। देखिए मानचित्र से संबंधित जो सवाल है इसमें दो प्रश्न रहेंगे, 9A और 9B रहेगा, जिसे मानचित्र पे दो मानचित्र आपको बोर्ड के एग्जाम मिलेगा उस पर भरना रहेगा।
9A में है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में डॉट चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाइए। सही नाम यदि आप लिखते हैं तो उसके लिए 1/2 नंबर मिलेगा और सही अंकन यदि मानचित्र पर करते हैं तो उसके लिए 1/2 नंबर मिलने वाला है। टोटल आपको 5 प्रश्न देगा, 5 प्रश्न 5 नंबर के रहेंगे। ठीक है, जैसे देखिए यहाँ पे पहला नंबर का सवाल है, इसको आप मानचित्र पे कैसे भरेंगे आपको पूरा भर के बताते हैं। देखिए, वह स्थान जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन सितंबर 1920 में हुआ था। ठीक है, तो देखिए 1920 में जो अधिवेशन हुआ था तो कहाँ पे हुआ था, तो इसे उत्तर पुस्तिका पे आप लिख सकते हैं, पहले कोलकाता में हुआ था, कलकत्ता। ठीक है, कलकत्ता लिखिए या कोलकाता लिखिए, ये कहाँ पे हुआ था, कलकत्ता में हुआ था। अब देखिए इसे कैसे भरेंगे, तो देखिए कलकत्ता जो पड़ता है आपको कहाँ पे पड़ता है, पश्चिम बंगाल में पड़ता है। तो इसे उत्तर पुस्तिका पे लिखेंगे, इस तरह लिखते हैं तो 1/2 नंबर मिलेगा। और इसे देखिए मानचित्र पे कैसे भरेंगे, तो देखिए ये आपका है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप। ठीक है, देखिए ये है आपका पश्चिम बंगाल, बगल में है ये है आपका क्या है, पश्चिम बंगाल है। इस पे आपको 9A का, देखिए यहाँ से 9A का पहला जवाब क्या था, कलकत्ता या कोलकाता, चलिए लिख सकते हैं, कोलकाता लिखिएगा या कलकत्ता लिखिएगा, कोलकाता या कलकत्ता, ठीक है, लिख सकते हैं। तो देखिए आपका पहला जवाब क्या हो जाएगा, इस तरह भरना है। अब चलिए दूसरे नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए दूसरा नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहां महात्मा गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा था। तो कहाँ पे तोड़ा था महात्मा गांधी जी ने नमक कानून? तो तोड़े थे डांडी में। कहाँ पे? डांडी में। और ये डांडी पड़ता कहाँ पे? गुजरात में। ठीक है, गुजरात में। चलिए अब देखिए, अब गुजरात आपको दिखाते हैं मानचित्र में कहाँ पे गुजरात है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। देखिए यह है आपके सामने मानचित्र, यह आपका राजस्थान, यह है आपका गुजरात, और यहाँ पे पड़ता है आपका क्या, डांडी। ठीक है, तो यहाँ से आपको भरना है। तो ये कौन सा है, 9, कौन सा है, 9A का सेकेंड वाला, कौन सा है, सेकेंड वाला है। और ये पड़ेगा आपका कौन सा, डांडी। यहाँ पे लिखा है आपको डांडी। ठीक है, जो महात्मा गांधी जी ने डांडी यात्रा शुरू की था वहीं से नमक कानून आपका तोड़ा गया था। तो ये कहाँ पे है आपका, डांडी में। तो इस प्रकार से आपको मानचित्र भरना है। देखिए अगला नंबर का प्रश्न क्या है, तीसरा नंबर का देखिए। ठीक है, देखिए तीसरा नंबर का है कि वह स्थान जहां जालियांवाला बाग की घटना घटी थी, कहाँ पे घटी थी, तो अमृतसर में। कहाँ पे हुआ था, अमृतसर। और अमृतसर पड़ता कहाँ पे, पंजाब में। ठीक है, ये कहाँ पे पड़ता है, पंजाब में। ठीक है, तो देखिए अब इसे कैसे भरेंगे, यहाँ पे देखिए 9A का, देखिए यहाँ पे क्या है, अमृतसर भरना है ना। तो देखिए अमृतसर पंजाब कहाँ पे पड़ता है, तो ये वाला भाग जो पंजाब है यहाँ पे क्या करेंगे, ऐसे खींचेंगे। ये 9A का कौन सा है, 9A का तीसरा नंबर है ना, यहाँ पे तीसरा नंबर इस तरह दिखा दीजिएगा। और दिखाने के बाद यहाँ पे क्या लिख दीजिएगा, अमृतसर, अमृतसर।
इसे अमृतसर लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का प्रश्न क्या है आपका, चौथा नंबर का, कि वह स्थान जहां महात्मा गांधी का किसान सत्याग्रह आंदोलन हुआ था, यानी किसान सत्याग्रह आंदोलन कहाँ पे हुआ था, तो ये आपको भरना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका किसान सत्याग्रह कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था आपका कहाँ पे, खेड़ा में। कहाँ पे हुआ था, खेड़ा में। और ये खेड़ा पड़ता कहाँ पे है, तो ये पड़ता है आपका गुजरात में। कहाँ पे है, गुजरात में, ठीक है। तो किसान सत्याग्रह कहाँ पे हुआ था, खेड़ा में, और कहाँ पड़ता है, गुजरात में। तो यहाँ पे देखिए खेड़ा है कहाँ पे, तो ये देखिए आपका गुजरात है और यहाँ पे पड़ता है आपका खेड़ा, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या करेंगे, 9A का कौन सा नंबर था, चौथा ना, किसान सत्याग्रह, यहाँ पे लिख दीजिएगा खेड़ा, ठीक। इस प्रकार से आपको भर लेना है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है कि वह जिला जहां चौरी चौरा की घटना घटी थी, चौरी चौरा घटना कहाँ पे घटी थी, गोरखपुर से, गोरखपुर, ठीक है। सिर्फ आपको इतना ही लिखना है। कहाँ पे पड़ता है, उत्तर प्रदेश में। ये आपको इसलिए बता रहे हैं उत्तर प्रदेश के साथ में आपको पता रहेगा मानचित्र में भरना कहाँ पे है। गोरखपुर चौरी चौरा हत्याकांड कहाँ पे हुआ था, गोरखपुर में। अब देखिए ये मानचित्र में कैसे भरेंगे, तो ये आपका उत्तर प्रदेश और यहाँ पे मान लीजिए आपका गोरखपुर पड़ता है, कहाँ पे, ये गोरखपुर, और ये 9A का कौन सा नंबर, पांचवा नंबर है ना, ये पांचवा नंबर है, ये पांचवा नंबर हो गया, और यहाँ पे लिख दीजिएगा गोरखपुर, गोरखपुर, ठीक। देखिए इस प्रकार से आप 5 प्रश्न को यदि भरते हैं तो एग्जामिनर जैसे ही देखेगा इस पर तुरंत आपको 5 नंबर देगा, है ना। प्रत्येक प्रश्न के लिए 1 नंबर तुरंत देगा और तुरंत आपको दे के आगे बढ़ जाएगा। तो जैसे भरें इसी प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में मानचित्र को भरिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे 9A हुआ। अब चलिए 9B के प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका 9B है, ठीक है। अब यहाँ पे इसका निर्देश दिया गया है कि दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए, ठीक है। पहला आपका है कि उत्तर प्रदेश की राजधानी को सी चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो देखिए इसको मानचित्र पे आप कैसे दिखाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है। अब यहाँ पे उत्तर प्रदेश कहाँ पे पड़ता है, तो देखिए ये है आपका उत्तर प्रदेश। इसमें उत्तर प्रदेश की राजधानी कहाँ पे है, तो पहले तो ये पता होना चाहिए। उत्तर प्रदेश की राजधानी आपका लखनऊ है। कहाँ पे है, लखनऊ। अब देखिए लखनऊ कैसे भरेंगे, तो देखिए ये आपका है उत्तर प्रदेश और यहाँ पे आपका क्या है, उत्तर प्रदेश है। तो यहाँ पे क्या भर सकते हैं, 9B का पहला नंबर है और यहाँ पे लिख दीजिएगा लखनऊ, लखनऊ, ठीक है। इस प्रकार से भर लीजिएगा। अगला है कि दक्षिण भारत के एक प्रमुख नदी का नाम, यानी दक्षिण भारत की एक प्रमुख नदी का नाम, तो आपको याद होना चाहिए कि दक्षिण भारत में जैसे गोदावरी हो गया, कावेरी हो गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आप भर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर कावेरी नदी भरते हैं। तो दक्षिण भारत की एक नदी कौन सी है, तो कावेरी नदी। और कावेरी नदी कहाँ पे पड़ता है, तो देखिए भरेंगे इसे कैसे।
और देखिए इस चिन्ह द्वारा भरना है ना, तो यहाँ पे देखिए ये तमिलनाडु में पड़ता है। कहाँ से जाती है कावेरी नदी? तमिलनाडु। तो ये देख लीजिए आपका तमिलनाडु है। तमिलनाडु में वाई चिन्ह द्वारा दिखाना है, तो इस तरह भराइएगा, इससे कोष्टक में इस पर भर लीजिएगा। और यहाँ पे क्या दिखाइएगा, 9B का कौन सा है, सेकेंड नंबर है, और यहाँ पे लिख दीजिए कावेरी नदी। क्या लिखेंगे? कावेरी नदी। ठीक है, इस प्रकार से आप भर लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए अगले नंबर, ये कौन सा था, तीसरा नंबर था ना, ये तीसरा नंबर का भर दिए फ्रेंड्स ना, तो यहाँ पे तीसरा नंबर डाल दीजिएगा। देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का था, तीसरा नंबर डाल दीजिएगा। अभी देखिए यहाँ पे ये बचा है दूसरा नंबर का सवाल कि नर्मदा नदी पर बना एक बांध बराबर चिन्ह द्वारा दिखाना है। यानी नर्मदा नदी पर एक बना बांध, देखिए नर्मदा नदी पर बना बांध कौन सा है? सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध। ठीक है, सरदार सरोवर बांध। अब सरदार सरोवर बांध है कहाँ पे? तो ये है आपका गुजरात में, सरदार सरोवर बांध गुजरात में। तो देखिए नर्मदा नदी पर बना बांध आपको दिखाना है। देखिए नर्मदा नदी देखिए यहाँ से गुजरता है और ये कहाँ पे गिरता है, यहाँ पे आके गिर जाता है। तो ये देखिए आपका गुजरात है और यहाँ पे किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, तो बराबर चिन्ह है ना, यहाँ पे इस प्रकार से बराबर चिन्ह दीजिएगा, इसे कोष्टक में घेर लीजिएगा और इसे इस तरह करके 9B का सेकेंड वाला ये कौन सा है, सेकेंड नंबर है, और यहाँ पे लिख दीजिएगा सरदार सरोवर बांध, सरदार सरोवर बांध। ठीक है, भर लिए इस तरह। अगला प्रश्न देखिए, ये तो भर दिए तीसरे नंबर का। चौथा नंबर का देखिए, भारत के किसी एक जूट उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना है, यानी कि जूट उत्पादक राज्य कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे जूट उत्पादक राज्य आपका पश्चिम बंगाल, कौन सा है? पश्चिम बंगाल। और पश्चिम बंगाल अभी आपको बताए थे, चलिए भरते हैं पश्चिम बंगाल में। देखिए ये पश्चिम बंगाल है कहाँ पे, तो ये है आपका पश्चिम बंगाल, जहाँ पे जूट का उत्पादन होता है। तो आप इस प्रकार देखिए इस चिन्ह द्वारा दिखाना है ना, तो इस चिन्ह बनाइएगा इसमें, और यहाँ से आप क्या कीजिएगा, 9B का कौन सा है, 9B का चौथा नंबर है, चौथा नंबर, और यहाँ पे लिख दीजिएगा पश्चिम बंगाल। क्या लिखेंगे? पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल, इस तरह लिख लीजिएगा। ठीक है, अब चलिए एक प्रश्न और देखते हैं जो बचा है आपका पांचवा नंबर का, कि भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र चिन्ह द्वारा दिखाना है। ठीक है, भारत का कोई एक परमाणु ऊर्जा केंद्र, तो देखिए आपका एक तारापुर क्या है, तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है, और ये कहाँ पे पड़ता है, तो महाराष्ट्र में पड़ता है। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। ठीक है, तो ये आपको महाराष्ट्र लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ आपको आंसर में इतना लिखना है। आप साथ में ये इसलिए बता रहे हैं कि आपको पता होना चाहिए कि तारापुर जो परमाणु ऊर्जा केंद्र है कहाँ पे। ठीक है, तो देखिए हम महाराष्ट्र में है।
तो देखिए महाराष्ट्र कहाँ पे, ये है आपका महाराष्ट्र। यहाँ पे क्या कीजिएगा आप, इस चिन्ह द्वारा दिखाना है ना, इस तरह करके, और इस तरह इसको घेर लीजिएगा। और यहाँ पे 9B है, 9B का कौन सा है, 5वां नंबर है। और यहाँ पे तारापुर भर लीजिएगा, तारापुर, ठीक है। इस प्रकार से यदि मानचित्र में भरते हैं तो आपको इस पे भी टोटल क्या मिलेगा, 5 नंबर मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा, टोटल 5। इस प्रकार से 5 5 10 नंबर आपको आसानी से मानचित्र से संबंधित प्रश्न मिल जाएंगे, ठीक है। तो जितने भी दबाव होगा, खंड अ में 20 अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जिसे आपको क्या करना है, OMR sheet पर भरना रहेगा, ठीक है। बोर्ड के एग्जाम में आपको OMR sheet मिलेगा, वहाँ पे इसको आपको भरना रहेगा। इसमें OMR जो सीट मिलेगा इस पर किसी प्रकार का इरेजर हुआ या वाइटनर हुआ या इस पर आदि किसी प्रकार का काट पीट आपको नहीं करना रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपका अगला निर्देश पढ़िएगा आप कि खंड ब जो होगा उसमें 50 अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, फर्स्ट रहेगा वर्णनात्मक, सेकंड रहेगा। और इसमें आपको मानचित्र से संबंधित प्रश्न भी रहेंगे। आपको मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न रहेंगे इस पे मानचित्र पे पूरा भर के आपको बताने वाले हैं, ठीक है। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा ये सब आपके कुछ निर्देश दिएंगे, इसको पढ़ लीजिएगा। जो मुख्य इंपॉर्टेंट जो निर्देश थे आप सभी को बता दिए हैं, पहले से जानते रहेंगे तो बोर्ड के एग्जाम में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे स्टार्ट होता है खंड अ, ठीक है, जिसमें हम देखेंगे बहुविकल्पी प्रश्नों को, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है, आपका पहला नंबर का सवाल क्या है, ठीक है। देखिए पहला नंबर का सवाल है और प्रत्येक देखिए एक एक नंबर रहेगा, इसके बगल में दिया रहता है कि कौन से प्रश्न कितने नंबर का है, ठीक है। आपका सवाल क्या है कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, ठीक है। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी, ऑप्शन है 1848 ईस्वी में, 1817, 1789 और 1665। देखिए फ्रांस की जो क्रांति हुई थी 1789 ईस्वी में हुआ था, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, इसे याद रखिएगा। देखिए आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि जूसेपी मेत्सिनी का संबंध था, यानी जूसेपी मेत्सिनी कहाँ के थे, इसका संबंध किससे था, ये बताना है आपको। पहला ऑप्शन है इटली के एकीकरण से संबंधित है, जर्मनी के एकीकरण से, इंग्लैंड के राष्ट्रवाद से या फ्रांस के राष्ट्रवाद से, ठीक है। तो जोसेफी मेत्सिनी का जो संबंध था फ्रेंड्स, ठीक है, जोसेफी मेत्सिनी का संबंध इटली के एकीकरण से था, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का सवाल आपका है कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है। ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू थे, महात्मा गांधी जी थे, विनोबा भावे थे या बाल गंगाधर तिलक थे, ठीक है। तो इस पुस्तक का नाम आप याद रखिएगा कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक का नाम जरूर याद रखिएगा। तो इसके पुस्तक के लेखक का नाम है महात्मा गांधी जी, यानी महात्मा गांधी जी के द्वारा हिंद स्वराज पुस्तक लिखा गया है। समझ में आ गया।
अगला नंबर का सवाल देखिए, ठीक है, निम्नलिखित में से किसने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? यहाँ पे देखिए कौन सा सत्याग्रह है, बारदोली सत्याग्रह। इसका सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने किया था, चंद्रशेखर आजाद, ज्योतिबा फुले या सरदार वल्लभ भाई पटेल। देखिए बारदोली सत्याग्रह जो किया गया था, इसका नेतृत्व जो किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए जितने भी प्रश्न करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर पढ़ लीजिए और इस पेपर का संपूर्ण हल करके ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। आपको यही सब प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। पांचवा नंबर का सवाल देखिए कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, किसका कथन है? यानी किसने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है? इसका आपके सामने चार ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया मेटरनिक, नेपोलियन, लुई फिलिप या चर्चिल। तो जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप का सर्दी जुकाम होता है, यह कथन जो था मेटरनिक का था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर छठवां नंबर का देखिए, भारत में संघीय राज्यों की संख्या है। यहाँ पे क्या बताना है कि राज्यों की संख्या बताना है कि कितना है, 27 है, 28 है, 29 है, 30। तो वर्तमान समय में भारत में राज्यों की जो टोटल संख्या कितना है, 28 है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा आपका। सातवां नंबर देखिए, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश आपको बताना है। ऑप्शन में भारत, यूएसए, ग्रेट ब्रिटेन या रूस। ठीक है, तो सबसे बड़ा जो लोकतांत्रिक देश है आपका अपना देश है भारत देश, यानी कौन सा है? तो लोकतांत्रिक, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत है। अगला नंबर देखिए, आठवां नंबर का सवाल क्या है यहाँ पे देखिए, भारत के संविधान की 8वीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं? टोटल भाषाएं कितनी हैं? ठीक है, तो देखिए 21 है कि 22 है, 18 है, 15 है। तो टोटल भाषाएं भारत के संविधान में कितनी भाषाएं हैं? तो टोटल 22 भाषाएं हैं। कितनी है? 22। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 9वां नंबर का सवाल क्या है आपका, लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत है। ठीक है, लोकतंत्र जो है इसमें शक्ति का स्रोत किसके पास है? तो जनता, संसद, प्रधानमंत्री या इसके अलावा राष्ट्रपति। ठीक है, तो लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत कौन होते हैं? तो जनता होते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। अगला देखिए 10वां नंबर का, निम्नलिखित में से किस देश का विभाजन धर्म तथा जाति के आधार पर हुआ था? यानी धर्म और जाति के आधार पर किस देश का विभाजन हुआ था? बेल्जियम का, भारत का, युगोस्लाविया का या नीदरलैंड का। ठीक है, देखिए धर्म और जाति के आधार पर जो देश का विभाजन हुआ था वो हुआ था युगोस्लाविया का। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए 11 नंबर का क्या है कि प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो देखिए प्रति व्यक्ति आय को किस नाम से जाना जाता है? औसत आय, राष्ट्रीय आय, व्यक्ति आय या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, यहाँ पे देखिए प्रति व्यक्ति आय है ना, तो प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उसे औसत आय के नाम से जाना जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है। देखिए यहाँ पे 12वां नंबर का कि द्वितीय क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, द्वितीय क्षेत्र को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, खनन क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र या कृषि क्षेत्र। तो द्वितीय क्षेत्र को, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, द्वितीय क्षेत्र को जो दूसरा नाम है औद्योगिक क्षेत्र है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। ठीक है, अगला देखिए, सेवाओं को किस क्रियाकलाप क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। ठीक है, जो सेवाएं हैं उसको किस में रखा गया है? तृतीय क्षेत्र में, प्राथमिक, द्वितीय या सूचना प्रौद्योगिकी। देखिए यहाँ पे जो सेवाएं हैं इसे किस में रखा गया है? तो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत सेवा को रखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। 14 नंबर का देखिए, भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार होता है। तो भारत का जो अधिकांश विदेशी जो व्यापार होता है किसके मार्ग के द्वारा होता है, ये बताना है आपको। सड़क मार्ग से होता है, समुद्री मार्ग, रेल मार्ग या वायु मार्ग। तो देखिए जितने भी विदेशी व्यापार होते हैं वो समुद्री मार्गों के द्वारा ही होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। अगला देखिए 15 नंबर का सवाल आपका क्या है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 5 अप्रैल, 22 फरवरी, 24 नवंबर या 24 दिसंबर। ठीक है, तो राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है आपका 24 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 16वां नंबर का क्या है सवाल आपका, इनमें से किस राज्य संघ राज्य क्षेत्र में काली मृदा पाई जाती है। यानी आपको सीधा सीधा बताना है कि काली मृदा कहाँ पर पाई जाती है। ऑप्शन है जम्मू और कश्मीर में पाया जाता है, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या झारखंड में। जो काली मृदा पाई जाती है आपके महाराष्ट्र में पाया जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 17वां नंबर का, एजेंडा 21 का संबंध किससे है। ठीक है, एजेंडा जो 21 है इसका संबंध किससे है? ओजोन क्षरण से है, वैश्विक तापन से है, जलवायु परिवर्तन, सतत पोषणीय या संधारणीय विकास से है। ठीक है, यहाँ पे बताना है आपको। ठीक है, यहाँ पे देखिए एजेंडा जो 21 था इसका संबंध जो था सतत पोषणीय विकास से संबंधित था। किससे था? सतत पोषणीय विकास से संबंधित। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 18 नंबर का सवाल क्या है आपका, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था? ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था?
2013 में, 2012, 2014 या 2011 में, ठीक है। तो देखिए जो ग्रीन इंडिया मिशन था आपका, जो प्रारंभ किया गया था 2014 में प्रारंभ किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। 19 नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मुख्य रूप से जायद फसल का उदाहरण। जायद का फसल बताना आपको। देखिए जायद का फसल हुआ, खरीफ का, रबी का फसल, ये याद करके जाइएगा। ऑप्शन दिया धान, गेहूं, चना, तरबूज। देखिए यहाँ जायद की जो फसल है, यहाँ पे जायद के अंतर्गत तरबूज आ जाता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। यहाँ पे धान को याद रखिएगा, ये खरीफ की फसल है। किसकी फसल है? खरीफ की है। गेहूँ रबी की फसल है, ये याद रखिएगा, ठीक है। इस प्रकार और चना भी आपके किसका है? रबी की फसल ही है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, सभी ऑप्शन आपको बता दिए। अब देखिए 20वां नंबर का सवाल क्या है आपका कि अग्नेय चट्टानों में पाया जाने वाला खनिज है। अग्नेय चट्टान में कौन कौन सा खनिज पाया जाता है आपको बताना है। फास्फेट पाया जाता है, नमक, जस्ता, ठीक है, या ग्रेफाइट पाया जाता है, ठीक है। तो देखिए जो अग्नेय चट्टान होता है, अग्नेय चट्टान में आपका जस्ता पाया जाता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल आपका क्या है। अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब। क्या है यहाँ पे? खंड ब। अब वर्णनात्मक जो प्रश्न फर्स्ट है उसमें 80 शब्दों में आंसर देना है। और यहाँ पे देखिए जो प्रत्येक जो प्रश्न है 4-4 नंबर का रहेगा। अब यहाँ पे जितने भी प्रश्न हैं इन सभी प्रश्नों को आपको बता देते हैं। इसके बाद जो मानचित्र वाले सवाल है आपको मानचित्र भर के बताते हैं। पहले इन सवालों को देख लीजिए और एक जगह लिख के इन प्रश्नों को जरूर आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए आपका सवाल क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था पर आर्थिक महामंदी के पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए। अथवा दिया है कि वैश्विक आर्थिक महामंदी के कारणों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखिए, इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा कि सत्याग्रह का अर्थ स्पष्ट कीजिए तथा गांधी जी के सत्याग्रह के विचारों का उल्लेख कीजिए। टोटल 4 नंबर का। अथवा दिया है कि भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारणों का उल्लेख कीजिए। इस प्रश्न को आपको तैयार करना है। इसके अलावा देखिए 23वां नंबर का क्या है कि संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग ने अनेक समस्या पैदा कर दी है, समीक्षा कीजिए। अथवा में दिया है कि भारत में वन प्रबंध को कितने भागों में विभाजित किया गया है, इनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। आपको मानचित्र वाले जो सवाल हैं अभी आपको हल करके बता रहे हैं, ठीक है, देखते रहिएगा। 24 नंबर का देखिए, आर्थिक गतिविधियों से आप क्या समझते हैं, आर्थिक गतिविधियों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए। अथवा दिया है उपभोक्ता के कुल कितने अधिकार होते हैं, सभी अधिकारों के नामों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। 4-4 नंबर का सभी प्रश्न है।
अब देखिए 4 नंबर का यहाँ समाप्त होता है। अब स्टार्ट होता है वर्णनात्मक सेकेंड। उत्तर लगभग कितने शब्दों में देना, 150 शब्दों में देना है, ठीक है। 25 नंबर का देखिए सवाल क्या है कि लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, इसे उत्तरदायी, जिम्मेवार एवं वैध शासन क्यों माना जाता है। टोटल देखिए वर्णनात्मक जो प्रश्न रहते हैं प्रत्येक 6-6 नंबर का रहता है। इसमें अथवा में दिया है कि लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, भारतीय लोकतंत्र की 2 प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए। टोटल 6 नंबर का, ठीक है। अब यहाँ 26 नंबर का सवाल देखिए, 26 नंबर का आपका सवाल क्या है, यहाँ पे देखिए इटली का एकीकरण कैसे हुआ, अथवा में दिया है कि जर्मन का एकीकरण कैसे हुआ। तो इन दोनों प्रश्नों में से जितने भी अथवा वाला सवाल रहते हैं उसमें 2 प्रश्न देते हैं, 2 प्रश्न में से एक ही प्रश्न आपको करना रहता है। जितने प्रश्न बताए इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, बोर्ड के एग्जाम में यही सब प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है। अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अब अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, इस सभी प्रश्नों को देखिए तैयार कीजिए। 27 नंबर का देखिए क्या है कि मृदा अपरदन क्या है, भारत में प्रचलित मृदा अपरदन के प्रमुख प्रकारों का वर्णन कीजिए। अलौह खनिज किन्हें कहते हैं, अलौह खनिज में किन किन खनिजों का शामिल किया गया है, स्पष्ट कीजिए। 28 नंबर का आपका सवाल है जो तैयार करना है आपको कि मानव विकास सूचकांक को परिभाषित कीजिए, मानव विकास के घटकों का वर्णन कीजिए। टोटल 6-6 नंबर का। अथवा हम देखिए आपका है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में अधिक रोजगार विकसित करने के माध्यमों को स्पष्ट कीजिए। टोटल 6 नंबर का। देखिए यहाँ पे जितने भी लघु और दीर्घ उत्तरीय जितने भी प्रश्न थे आप सभी को बताए हैं, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। यही प्रश्न 7 मार्च को आने वाले हैं, तो आप 7 मार्च को पहले से अपनी तैयारी अच्छे से कर लीजिए। अगला देखिए आपका मानचित्र से संबंधित सवाल स्टार्ट होते हैं। यहाँ पे मानचित्र वाले सवाल जो है आपको यहाँ पे भर के पूरा बकायदे बताते हैं, आप वीडियो को बस लास्ट तक देखा कीजिए। 29 का क देखिए क्या है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पृष्ठ 13 पर यह डॉट चिन्ह द्वारा सही दर्शाना है। तो यहाँ पे इससे मतलब नहीं, बस यहाँ पे देखिए यदि आप सही नाम लिखते हैं तो 1/2 नंबर मिलेगा और सही अंकन मानचित्र पर करते हैं तो 1/2 नंबर मिलने वाला। टोटल एक प्रश्न के लिए 1 नंबर मिलेगा। और मानचित्र से संबंधित जो बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आते हैं टोटल 10 नंबर के आते हैं, ठीक है। तो आप इस 10 नंबर को देखिए, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं देखते रहेंगे तो आप 10 नंबर एकदम पक्का कर सकते हैं। देखिए पहला नंबर का सवाल क्या है कि वह स्थान जहां नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ था, ठीक है। तो नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था? तो आपको उत्तर पुस्तिका में प्रश्न नंबर डाल के यहाँ पे उत्तर आप लिख दीजिएगा कि नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था, तो ये हुआ था चंपारण में। चंपारण, अब चंपारण है कहाँ पे? तो ये आपका पड़ता है बिहार में। चंपारण कहाँ पे है आपका? तो बिहार में। अब देखिए मानचित्र पे आप इसको भरेंगे कैसे, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए ये मानचित्र है और मानचित्र में देखिए ये पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश, ये है आपका बिहार। बिहार में भरना है चंपारण। तो देखिए यहाँ से बाहर लीजिएगा और 9 का कौन सा है, देखिए 9 नहीं 29 है ना। यहाँ पे देखिए क्या कौन सा प्रश्न है आपका, 29 का क है, क का पहला, तो जैसे भर रहे हैं देखिए 29 का क है और क का पहला नंबर है और यहाँ पे भर दीजिएगा चंपारण। इस प्रकार से भरेंगे, सही से इसको दिखाएंगे तो पूरा का पूरा एक नंबर एग्जामिनर देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा ना, एक प्रश्न के लिए एक नंबर, पूरा एक नंबर इस पर मिलने वाला आपको है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहां सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ था। इस प्रश्न को याद रखिएगा कि सविनय जो अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था, तो ये हुआ था आपका डांडी से। कहाँ से? डांडी। और ये डांडी पड़ता कहाँ पे है? तो गुजरात में पड़ता है ना। डांडी कहाँ पे है? गुजरात में। तो आपको प्रश्न का आंसर बताते समय आपको राज्य भी बता रहे हैं जिससे आपको मानचित्र भरने में सुविधा हो। अब देखिए अब गुजरात यहाँ पे देखेंगे कहाँ पे है, तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, यह है आपका राजस्थान, यह है गुजरात, और गुजरात में पड़ता है डांडी। तो यहाँ से देखिए डांडी यहाँ पे पड़ता है, ये 29 क का सेकेंड नंबर है और यहाँ पे क्या भरना है आपको, डांडी भरना है, ठीक है। इसका आंसर क्या है, डांडी। तो सभी ने अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था, डांडी से हुआ था, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की थी। कहाँ से पूर्ण स्वराज की मांग किया गया था? तो ये किया गया था लाहौर से। कहाँ से? लाहौर, ठीक है। अब ये लाहौर से किया गया था। तो देखिए अब लाहौर कहाँ पे है? तो लाहौर इस समय वर्तमान समय पाकिस्तान पड़ता है। देखिए ये पाकिस्तान है और यहाँ पे ये पंजाब, पंजाब से यहाँ पे आपका लाहौर है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, 29 का क का तीसरा नंबर है ना, तीसरा नंबर है, और यहाँ पे भर लीजिएगा लाहौर, लाहौर, ठीक। इस प्रकार से आप भर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो कहाँ पे हुआ था? ये प्रश्न बहुत ज़्यादा फेमस है, तो ये याद हो गया होगा। कहाँ पे हुआ था? तो अमृतसर, अमृतसर। और अमृतसर पड़ता कहाँ पे? पंजाब में। देखिए आपको पंजाब ये है और यहाँ पे आपको भरना है, तो इसको आप क्या कीजिए कि यहाँ से कीजिए ऐसे भर लीजिए। कौन सा है? 29 का क, और क का कौन सा नंबर है? क का आपका चौथा नंबर है, ठीक है। और यहाँ पे भर लीजिएगा अमृतसर, अमृतसर, ठीक है। यहाँ पे अमृतसर भर लिए। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। यहाँ पे याद रखिएगा दिसंबर 1920 का है ना, और कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था कलकत्ता में। कहाँ पे? कलकत्ता में, कलकत्ता, कलकत्ता में। अब देखिए आप कलकत्ता है कहाँ पे, कहाँ भरेंगे? तो देखिए ये है आपका पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता है। तो यहाँ से आप ऐसे कीजिएगा और 29 का क, ठीक है। और यहाँ पे पांचवा नंबर है ना, इसका पांचवा नंबर यहाँ पे कलकत्ता भर लीजिए, कलकत्ता, ठीक है। देखिए जैसे बता, देखिए 5 प्रश्न हो गए ना, देखिए 1 2 3 4 5, टोटल 5। तो एक मानचित्र पे आपको टोटल 5 प्रश्न भरना रहेगा। दो मानचित्र मिलेंगे तो दोनों मानचित्र पे इस प्रकार से आपको भरना रहेगा, और जैसे भरे इसी प्रकार से भरते हैं तो पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, 29 का ख है। 5 प्रश्न हो गया, अब 29 का ख देखते हैं। यहाँ पे देखिए कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में चिन्ह द्वारा नाम सहित सही नाम के लिए 1/2 और सही स्थान के लिए 1/2 नंबर मिलने वाला है। टोटल ये भी प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहेगा, पाँच पाँच प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा, इस चिन्ह के द्वारा आपको दिखाना है कि गेहूं का बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, ठीक है। तो देखिए गेहूं का जो बड़ा उत्पादक राज्य दो राज्य हैं, उसमें से दोनों में से कोई दिखा देंगे तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। एक होता है पंजाब है, एक क्या है पंजाब है, और एक क्या है आपका उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, ठीक है। दोनों में से कोई भी दिखा देंगे तो आपको पूरा नंबर मिलने वाला है। तो देखिए यहाँ पे आपका ये पंजाब है और ये उत्तर प्रदेश, दोनों में से कोई एक दिखाना है बोर्ड की एग्जाम में, ठीक है। चलिए हम पंजाब यहाँ पे दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, 29 का ख है ना, कौन सा है 29 का ख है, ख का ये पहला नंबर का है, और यहाँ पे भर दीजिएगा पंजाब, क्या भरेंगे पंजाब, ठीक है। और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, डॉट के द्वारा ना, तो इस तरह करके ये गोला है तो गोला बना लीजिएगा, ये हो गया आपका, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिखाना है बोर्ड के एग्जाम में। अगला देखिए क्या है, काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य त्रिभुज चिन्ह द्वारा दिखाना है। कौन सा चिन्ह रहेगा, त्रिभुज। तो देखिए आपका काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है, कर्नाटक है ना, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा। देखिए ये जितने भी लिख रहे हैं आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना है ना, और यहाँ पे लिखिए कर्नाटक, कर्नाटक, कर्नाटक। अब देखिए भरना कैसे है, देखिए ये है आपका मुंबई, और मुंबई के नीचे देखेंगे मानचित्र पर तो ये है कर्नाटक, और ऐसे करके त्रिभुज बनाना है, देख लीजिए त्रिभुज के द्वारा है, हाँ त्रिभुज के द्वारा, तो इस तरह त्रिभुज बनाइएगा और गोला भरना तो इस तरह कर लीजिए। और यहाँ पे क्या लिखना है, 29 का ख, और ख का कौन सा सेकेंड वाला है ना, सेकेंड नंबर है, और यहाँ भर लीजिए कर्नाटक, कर्नाटक, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिखाना है। अगला देखिए, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना है। मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य गुजरात है। कौन सा है, गुजरात। अब देखिए गुजरात को मानचित्र में कैसे दिखाएंगे, तो देखिए आपका गुजरात ये है ना, तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, ये इस तरह दिखाना मानचित्र, इसको ऐसे करेंगे, 29 का ख है, 29 का कौन सा नंबर है, ख है, और यहाँ पे तीसरा नंबर है, और यहाँ पे क्या दिखाएंगे आप, गुजरात। क्या भर लेंगे यहाँ पे, गुजरात भर लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से भरना है आपको।
अगला प्रश्न देखिए कि उत्तर दक्षिण गलियारे का टर्मिनल स्टेशन चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो उत्तर दक्षिण गलियारा दिखाना है तो देखिए पहले ये पता होना चाहिए कि है कहाँ पे उत्तर दक्षिण गलियारा। ये पड़ता है आपका श्रीनगर। कहाँ पे है? श्रीनगर। और श्रीनगर किस में पड़ता है? तो जम्मू कश्मीर में। इसको याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर में पड़ता है। कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में, ठीक है। यहाँ पे पूरा देखिए सवाल, ये पड़ता है जम्मू कश्मीर में। अब देखिए मानचित्र में आप देखेंगे तो ये है आपका इधर वाला जम्मू कश्मीर, और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है? इस चिन्ह के द्वारा ना। तो देखिए आप पूरा ऐसे बड़ा सा गोला बना लीजिएगा और इधर कौन सा दिखाएंगे? 29 का ख, और ये कौन सा नंबर है? चौथा नंबर है ना, चौथा नंबर। और यहाँ पे भर लीजिएगा श्रीनगर, श्रीनगर, ठीक है। तो उत्तर दक्षिण गलियारा हो गया आपका श्रीनगर में। और लास्ट प्रश्न देखिए ये क्या है आपका, खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादन वाला राज्य वाई चिन्ह द्वारा दिखाना है ना। तो देखिए आपका खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये है आपका मुंबई। क्या है? मुंबई, ठीक है, मुंबई। कहाँ पे है? मुंबई। अब देखिए मुंबई कहाँ पे है? तो देखिए ये पूरा महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में देखिए यहाँ पे किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है? वाई चिन्ह के द्वारा। तो इस प्रकार से आप वाई की तरह बना लीजिएगा और यहाँ पे इसको बाहर दिखा सकते हैं कि 29 का ख, और ये लास्ट प्रश्न है, और यहाँ मुंबई लिख लीजिएगा, मुंबई, ठीक है। ये मुंबई और हाई भी लिख सकते हैं, मुंबई हाई, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से आप मानचित्र भरेंगे तो टोटल का देखिए 5 प्रश्न ये भरे हैं और एक मानचित्र था उस पर टोटल 5 प्रश्न भरे हैं। इस प्रकार से यदि बोर्ड के एग्जाम में भरते हैं तो टोटल 5 का 5 नंबर आपको मिल जाएगा। देखिए जितने भी सेट आपको सामाजिक विज्ञान के पेपर का हल करा रहे हैं, ठीक है, एक प्रकार का समझ लीजिए कि आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए वायरल प्रश्न है। जितने भी प्रश्न आप सभी को करा रहे हैं उतने प्रश्न आप कर लेते हैं तो आप बोर्ड के एग्जाम में आपको 100% की गारंटी देते हैं कि आप 95% लाने से कोई नहीं रोक सकता है। बस जितने प्रश्न करा रहे हैं उन सभी प्रश्नों को आप देखा कीजिए और उन प्रश्नों को आप प्रैक्टिस जरूर कीजिए। बहुविकल्पीय हुआ, मानचित्र वाला सवाल हुआ, लघु उत्तरीय हुआ, दीर्घ उत्तरीय हुआ, जितने भी प्रश्न हैं उन प्रश्नों को जरूर आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको जो वायरल पेपर है आप सभी को हल करा रहे हैं उन सभी पेपरों का संपूर्ण हल आप देखा कीजिए और संपूर्ण पेपर को हल किया कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स आप सभी का सामाजिक विज्ञान का जो पेपर है 7 मार्च को होने वाला है, ठीक है। और जो पेपर आप सभी को हल करा रहे हैं यही पेपर आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आने वाला है। तो आप इस पेपर का संपूर्ण हल देखिए और बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाइएगा।
देखिए यहाँ पे 2024 में जो सामाजिक विज्ञान का पेपर वायरल हुआ है, इसका यहाँ पे संपूर्ण हल देखने वाले हैं। ठीक है, ये सामाजिक विज्ञान का जो है जो सेट है FC है। ठीक है, देखिए आपको जो बोर्ड के एग्जाम में जब पेपर मिलेगा, यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे अनुक्रमांक लिखना होता है आपका। ठीक है, और यहाँ पे इसके नीचे क्या करेंगे, अपना नाम लिख लेंगे। इस पेपर को हल करने के लिए जो आपके पास समय मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का टोटल समय मिलता है। इतने समय में आपको पेपर हल करना रहता है। और जो ये पेपर होगा आपका टोटल 70 नंबर को होगा। यहाँ पे इसके कुछ सामान्य निर्देश दिए गए हैं। ठीक है, इसमें से देखिए पहला निर्देश जो है, आपको प्रारंभ के जो 15 मिनट होगा इस प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए समय मिलता है। इसमें जो होता है सभी प्रश्न आपको करना अनिवार्य है। इसमें इस प्रश्न पत्र में दो खंड होंगे, खंड अ होगा और खंड ब होगा। खंड अ में 20 अंक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न होंगे, जिसे आपको क्या करना है, OMR sheet पर भरना रहेगा। ठीक है, बोर्ड के एग्जाम में आपको OMR sheet मिलेगा, वहाँ पे इसको आपको भरना रहेगा। इसमें OMR जो सीट मिलेगा इस पर किसी प्रकार का इरेजर हुआ या वाइटनर हुआ या इस पर आदि किसी प्रकार का काट पीट आपको नहीं करना रहेगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपका अगला निर्देश पढ़िएगा आप कि खंड ब जो होगा उसमें 50 अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, फर्स्ट रहेगा वर्णनात्मक, सेकंड रहेगा। और इसमें आपको मानचित्र से संबंधित प्रश्न भी रहेंगे। आपको मानचित्र से संबंधित जो प्रश्न रहेंगे इसमें मानचित्र पर पूरा भर के आपको बताने वाले हैं। ठीक है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा ये सब आपके कुछ निर्देश दिए गए, इसको पढ़ लीजिएगा। जो मुख्य इंपॉर्टेंट जो निर्देश थे आप सभी को बता दिए हैं, पहले से जानते रहेंगे तो बोर्ड के एग्जाम में आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे स्टार्ट होता है खंड अ, ठीक है, जिसमें हम देखेंगे बहुविकल्पी प्रश्नों को। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या है आपका पहला नंबर का सवाल क्या है। ठीक है, देखिए पहला नंबर का सवाल है और प्रत्येक देखिए एक एक नंबर रहेगा, इसके बगल में दिया रहता है कि कौन से प्रश्न कितने नंबर का है। ठीक है, आपका सवाल क्या है कि फ्रांस की क्रांति कब हुई थी। ठीक है, फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? ऑप्शन है 1848 ईस्वी में, 1817, 1789 और 1665। देखिए फ्रांस की जो क्रांति हुई थी 1789 ईस्वी में हुआ था, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसे याद रखिएगा। देखिए आपके सामने दूसरा नंबर का सवाल क्या है कि जूसेपी मेत्सिनी का संबंध था, यानी जूसेपी मेत्सिनी कहाँ के थे, इसका संबंध किससे था, ये बताना है आपको। पहला ऑप्शन है इटली के एकीकरण से संबंधित है, जर्मनी के एकीकरण से, इंग्लैंड के राष्ट्रवाद से या फ्रांस के राष्ट्रवाद से। ठीक है, जोसेफी मेत्सिनी का जो संबंध था फ्रेंड्स, ठीक है, जोसेफी मेत्सिनी का संबंध इटली के एकीकरण से था, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है।
देखिए यहाँ पे तीसरा नंबर का सवाल आपका है कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक कौन है। ठीक है, ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू थे, महात्मा गांधी जी थे, विनोबा भावे थे या बाल गंगाधर तिलक थे। ठीक है, तो इस पुस्तक का नाम आप याद रखिएगा कि हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक का नाम जरूर याद रखिएगा। तो इसके पुस्तक के लेखक का नाम है महात्मा गांधी जी, यानी महात्मा गांधी जी के द्वारा हिंद स्वराज पुस्तक लिखा गया है। समझ में आ गया। अगला नंबर का सवाल देखिए, ठीक है, निम्नलिखित में से किसने बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किया था? यहाँ पे देखिए कौन सा सत्याग्रह है, बारदोली सत्याग्रह। इसका सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने किया था, चंद्रशेखर आजाद, ज्योतिबा फुले या सरदार वल्लभ भाई पटेल। देखिए बारदोली सत्याग्रह जो किया गया था इसका नेतृत्व जो किया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया था। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। देखिए जितने भी प्रश्न करा रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर पढ़ लीजिए और इस पेपर का संपूर्ण हल करके ही बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा। आपको यही सब प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलता है। पांचवा नंबर का सवाल देखिए कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, किसका कथन है? यानी किसने कहा था कि जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है? इसका आपके सामने चार ऑप्शन है। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया मेटरनिक, नेपोलियन, लुई फिलिप या चर्चिल। तो जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम होता है, यह कथन जो था मेटरनिक का था। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर छठवां नंबर का देखिए, भारत में संघीय राज्यों की संख्या है। यहाँ पे क्या बताना है कि राज्यों की संख्या बताना है कि कितना है, 27 है, 28 है, 29 है, 30। तो वर्तमान समय में भारत में राज्यों की जो टोटल संख्या कितना है, 28 है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा आपका। सातवां नंबर देखिए, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश आपको बताना है। ऑप्शन में भारत, यूएसए, ग्रेट ब्रिटेन या रूस। ठीक है, तो सबसे बड़ा जो लोकतांत्रिक देश है आपका अपना देश है भारत देश, यानी कौन सा है? तो लोकतांत्रिक, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश भारत है। अगला नंबर देखिए, आठवां नंबर का सवाल क्या है यहाँ पे देखिए, भारत के संविधान की 8वीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं, टोटल भाषाएं कितनी हैं? ठीक है, तो देखिए 21 है कि 22 है, 18 है, 15 है। तो टोटल भाषाएं भारत के संविधान में कितनी भाषाएं हैं? तो टोटल 22 भाषाएं। कितनी है? 22। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 9वां नंबर का सवाल क्या है आपका, लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत है। ठीक है, लोकतंत्र जो है इसमें शक्ति का स्रोत किसके पास है? तो जनता, संसद, प्रधानमंत्री या इसके अलावा राष्ट्रपति। ठीक है, तो लोकतंत्र में शक्ति का स्रोत कौन होते हैं? तो जनता होते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका, सही होगा। अगला देखिए 10वां नंबर का, निम्नलिखित में से किस देश का विभाजन धर्म, तथा जाति के आधार पर हुआ था? यानी धर्म और जाति के आधार पर किस देश का विभाजन हुआ था? बेल्जियम का, भारत का, युगोस्लाविया का या नीदरलैंड का। ठीक है, देखिए धर्म और जाति के आधार पर जो देश का विभाजन हुआ था वो हुआ था युगोस्लाविया का। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए 11 नंबर का क्या है कि प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो देखिए प्रति व्यक्ति आय को किस नाम से जाना जाता है? औसत आय, राष्ट्रीय आय, व्यक्ति आय या उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, यहाँ पे देखिए प्रति व्यक्ति आय है ना, तो प्रति व्यक्ति आय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो उसे औसत आय के नाम से जाना जाता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, देखिए यहाँ पे 12वां नंबर का कि द्वितीय क्षेत्र को अन्य किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, द्वितीय क्षेत्र को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्र, खनन क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र या कृषि क्षेत्र। तो द्वितीय क्षेत्र को, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, द्वितीय क्षेत्र को जो दूसरा नाम है औद्योगिक क्षेत्र है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा। ठीक है, अगला देखिए, सेवाओं को किस क्रियाकलाप क्षेत्र के अंतर्गत रखा गया है। ठीक है, जो सेवाएं हैं उसको किस में रखा गया है? तृतीय क्षेत्र में, प्राथमिक, द्वितीय या सूचना प्रौद्योगिकी। देखिए यहाँ पे जो सेवाएं हैं इसे किस में रखा गया है? तो तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत सेवा को रखा गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। 14 नंबर का देखिए, भारत का अधिकांश विदेशी व्यापार होता है, तो भारत का जो अधिकांश विदेशी जो व्यापार होता है किसके मार्ग के द्वारा होता है ये बताना है आपको। सड़क मार्ग से होता है, समुद्री मार्ग, रेल मार्ग या वायु मार्ग। तो देखिए जितने भी विदेशी व्यापार होते हैं वो समुद्री मार्गों के द्वारा ही होता है। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन क्या होगा आपका सही होगा। अगला देखिए 15 नंबर का सवाल आपका क्या है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 5 अप्रैल, 22 फरवरी, 24 नवंबर या 24 दिसंबर। ठीक है, तो राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस जो है आपका 24 दिसंबर को मनाया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 16वां नंबर का क्या है सवाल आपका, इनमें से किस राज्य संघ राज्य क्षेत्र में काली मृदा पाई जाती है? यानी आपको सीधा सीधा बताना है कि काली मृदा कहाँ पर पाई जाती है। ऑप्शन है जम्मू और कश्मीर में पाया जाता है, राजस्थान में, महाराष्ट्र में या झारखंड में। जो काली मृदा पाई जाती है आपके महाराष्ट्र में पाया जाता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 17वां नंबर का, एजेंडा 21 का संबंध किससे है? ठीक है, एजेंडा जो 21 है इसका संबंध किससे है? ओजोन क्षरण से है, वैश्विक तापन से है, जलवायु परिवर्तन, सतत पोषणीय या संधारणीय विकास से है। ठीक है, यहाँ पे बताना है आपको। ठीक है, यहाँ पे देखिए एजेंडा जो 21 था इसका संबंध जो था सतत पोषणीय विकास से संबंधित था। किससे था? सतत पोषणीय विकास से संबंधित। इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए 18 नंबर का सवाल क्या है आपका, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था? ग्रीन इंडिया मिशन किस वर्ष आरंभ किया गया था? 2013 में, 2012, 2014 या 2011 में। ठीक है, तो देखिए जो ग्रीन इंडिया मिशन था आपका जो प्रारंभ किया गया था 2014 में प्रारंभ किया गया था। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। 19 नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मुख्य रूप से जायद फसल का उदाहरण? जायद का फसल बताना आपको। देखिए जायद का फसल हुआ, खरीफ का, रबी का फसल, ये याद करके जाइएगा। ऑप्शन दिया धान, गेहूं, चना, तरबूज। देखिए यहाँ जायद की जो फसल है, यहाँ पे जायद के अंतर्गत तरबूज आ जाता है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, यहाँ पे धान को याद रखिएगा, यह खरीफ की फसल है। किसकी फसल है? खरीफ की है। गेहूँ रबी की फसल है, ये याद रखिएगा। ठीक है, इस प्रकार। और चना भी आपके किसका है? रबी की फसल ही है। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, सभी ऑप्शन आपको बता दिए। अब देखिए 20वां नंबर का सवाल क्या है आपका कि अग्नेय चट्टानों में पाया जाने वाला खनिज है। अग्नेय चट्टान में कौन कौन सा खनिज पाया जाता है आपको बताना है। फास्फेट पाया जाता है, नमक, जस्ता, ठीक है, या ग्रेफाइट पाया जाता है। ठीक है, तो देखिए जो अग्नेय चट्टान होता है, अग्नेय चट्टान में आपका जस्ता पाया जाता है, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल आपका क्या है। अब यहाँ से स्टार्ट होता है खंड ब। क्या है यहाँ पे? खंड ब। अब वर्णनात्मक जो प्रश्न फर्स्ट है उसमें 80 शब्दों में आंसर देना है। और यहाँ पे देखिए जो प्रत्येक जो प्रश्न है 4-4 नंबर का रहेगा। अब यहाँ पे जितने भी प्रश्न हैं इन सभी प्रश्नों को आपको बता देते हैं। इसके बाद जो मानचित्र वाले सवाल है आपको मानचित्र भर के बताते हैं। पहले इन सवालों को देख लीजिए और एक जगह लिख के इन प्रश्नों को जरूर आप तैयार कर लीजिएगा। देखिए आपका सवाल क्या है, भारतीय अर्थव्यवस्था पर आर्थिक महामंदी के पड़ने वाले प्रभाव का वर्णन कीजिए। अथवा दिया है कि वैश्विक आर्थिक महामंदी के कारणों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, अगला प्रश्न आप देखिए, इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा कि सत्याग्रह का अर्थ स्पष्ट कीजिए तथा गांधी जी के सत्याग्रह के विचारों का उल्लेख कीजिए। टोटल 4 नंबर का। अथवा दिया है कि भारत में राष्ट्रवाद के उदय के कारणों का उल्लेख कीजिए। इस प्रश्न को आपको तैयार करना है। इसके अलावा देखिए 23वां नंबर का क्या है कि संसाधनों के अंधाधुंध प्रयोग ने अनेक समस्या पैदा कर दी है, समीक्षा कीजिए। अथवा में दिया है कि भारत में वन प्रबंध को कितने भागों में विभाजित किया गया है, इनकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए। जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, आपको मानचित्र वाले जो सवाल हैं अभी आपको हल करके बता रहे हैं। ठीक है, देखते रहिएगा।
24 नंबर का देखिए, आर्थिक गतिविधियों से आप क्या समझते हैं, आर्थिक गतिविधियों का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए। अथवा दिया है उपभोक्ता के कुल कितने अधिकार होते हैं, सभी अधिकारों के नामों का उल्लेख कीजिए। ठीक है, 4-4 नंबर का सभी प्रश्न है। अब देखिए 4 नंबर का यहाँ समाप्त होता है। अब स्टार्ट होता है वर्णनात्मक सेकेंड। उत्तर लगभग कितने शब्दों में देना, 150 शब्दों में देना है। ठीक है, 25 नंबर का देखिए सवाल क्या है कि लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, इसे उत्तरदायी, जिम्मेवार एवं वैध शासन क्यों माना जाता है। टोटल देखिए वर्णनात्मक जो प्रश्न रहते हैं प्रत्येक 6-6 नंबर का रहता है। इसमें अथवा में दिया है कि लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, भारतीय लोकतंत्र की 2 प्रमुख चुनौतियों का वर्णन कीजिए। टोटल 6 नंबर का। ठीक है, अब यहाँ 26 नंबर का सवाल देखिए, 26 नंबर का आपका सवाल क्या है, यहाँ पे देखिए इटली का एकीकरण कैसे हुआ, अथवा में दिया है कि जर्मन का एकीकरण कैसे हुआ। तो इन दोनों प्रश्नों में से जितने भी अथवा वाला सवाल रहते हैं उसमें 2 प्रश्न देते हैं, 2 प्रश्न में से एक ही प्रश्न आपको करना रहता है। जितने प्रश्न बताए इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, बोर्ड के एग्जाम में यही सब प्रश्न आने वाले हैं। ठीक है, अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अब अगला नंबर का आपका सवाल क्या है, इस सभी प्रश्नों को देखिए तैयार कीजिए। 27 नंबर का देखिए क्या है कि मृदा अपरदन क्या है, भारत में प्रचलित मृदा अपरदन के प्रमुख प्रकारों का वर्णन कीजिए। अलौह खनिज किन्हें कहते हैं, अलौह खनिज में किन किन खनिजों का शामिल किया गया है, स्पष्ट कीजिए। 28 नंबर का आपका सवाल है जो तैयार करना है आपको कि मानव विकास सूचकांक को परिभाषित कीजिए, मानव विकास के घटकों का वर्णन कीजिए। टोटल 6-6 नंबर का। अथवा हम देखिए आपका है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में अधिक रोजगार विकसित करने के माध्यमों को स्पष्ट कीजिए। टोटल 6 नंबर का। देखिए यहाँ पे जितने भी लघु और दीर्घ उत्तरीय जितने भी प्रश्न थे आप सभी को बताए हैं, इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। यही प्रश्न 7 मार्च को आने वाले हैं, तो आप 7 मार्च को पहले से अपनी तैयारी अच्छे से कर लीजिए। अगला देखिए आपका मानचित्र से संबंधित सवाल स्टार्ट होते हैं। यहाँ पे मानचित्र वाले सवाल जो है आपको यहाँ पे भर के पूरा बकायदे बताते हैं, आप वीडियो को बस लास्ट तक देखा कीजिए। 29 का क देखिए क्या है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र पृष्ठ 13 पर या डॉट चिन्ह द्वारा सही दर्शाना है। तो यहाँ पे इससे मतलब नहीं, बस यहाँ पे देखिए यदि आप सही नाम लिखते हैं तो 1/2 नंबर मिलेगा और सही अंकन मानचित्र पर करते हैं तो 1/2 नंबर मिलने वाला। टोटल एक प्रश्न के लिए 1 नंबर मिलेगा। और मानचित्र से संबंधित जो बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आते हैं टोटल 10 नंबर के आते हैं। ठीक है, तो आप इस 10 नंबर को देखिए, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं देखते रहेंगे तो आप 10 नंबर एकदम पक्का कर सकते हैं। देखिए पहला नंबर का सवाल क्या है कि वह स्थान जहां नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ था। ठीक है, तो नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था? तो आपको उत्तर पुस्तिका में प्रश्न नंबर डाल के यहाँ पे उत्तर आप लिख दीजिएगा कि नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन कहाँ पे हुआ था। तो ये हुआ था चंपारण में, चंपारण।
अब चंपारण है कहाँ पे? तो ये आपका पड़ता है बिहार में। चंपारण कहाँ पे है आपका? तो बिहार में। अब देखिए मानचित्र पे आप इसको भरेंगे कैसे, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए ये मानचित्र है और मानचित्र में देखिए ये पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश, ये है आपका बिहार। बिहार में भरना है चंपारण। तो देखिए यहाँ से बाहर लीजिएगा और 9 का कौन सा, देखिए 9 नहीं 29 है ना, यहाँ पे देखिए क्या कौन सा प्रश्न है आपका, 29 का क है, क का पहला। तो जैसे भर रहे हैं देखिए 29 का क है और क का पहला नंबर है और यहाँ पे भर दीजिएगा चंपारण। इस प्रकार से भरेंगे, सही से इसको दिखाएंगे तो पूरा का पूरा एक नंबर एग्जामिनर देगा, एक नंबर भी नहीं काटेगा ना। एक प्रश्न के लिए एक नंबर, पूरा एक नंबर इसमें मिलने वाला आपको है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहां सर्वप्रथम सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ था। इस प्रश्न को याद रखिएगा कि सविनय जो अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था, तो ये हुआ था आपका डांडी से। कहाँ से? डांडी। और ये डांडी पड़ता कहाँ पे है? तो गुजरात में पड़ता है ना। डांडी कहाँ पे है? गुजरात में। तो आपको प्रश्न का आंसर बताते समय आपको राज्य भी बता रहे हैं जिससे आपको मानचित्र भरने में सुविधा हो। अब देखिए अब गुजरात यहाँ पे देखेंगे कहाँ पे है, तो देखिए ये आपके सामने मानचित्र है, यह है आपका राजस्थान, ये है गुजरात, और गुजरात में पड़ता है डांडी। तो यहाँ से देखिए डांडी यहाँ पे पड़ता है, ये 29 क का सेकेंड नंबर है और यहाँ पे क्या भरना है आपको? डांडी भरना है, ठीक है। इसका आंसर क्या है? डांडी। तो सभी ने अवज्ञा आंदोलन कहाँ से प्रारंभ हुआ था? डांडी से हुआ था, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग की थी। कहाँ से पूर्ण स्वराज की मांग किया गया था? तो ये किया गया था लाहौर से। कहाँ से? लाहौर, ठीक है। अब ये लाहौर से किया गया था। तो देखिए अब लाहौर कहाँ पे है? तो लाहौर इस समय वर्तमान समय पाकिस्तान पड़ता है। देखिए ये पाकिस्तान है और यहाँ पे ये पंजाब, पंजाब से यहाँ पे आपका लाहौर है। यहाँ पे क्या करेंगे, 29 का क का तीसरा नंबर है ना, तीसरा नंबर है, और यहाँ पे भर लीजिएगा लाहौर, लाहौर, ठीक। इस प्रकार से आप भर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, वह स्थान जहां जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। तो कहाँ पे हुआ था? ये प्रश्न बहुत ज़्यादा फेमस है, तो ये याद हो गया होगा। कहाँ पे हुआ था? तो अमृतसर, अमृतसर। और अमृतसर पड़ता कहाँ पे? पंजाब में। देखिए आपको पंजाब ये है और यहाँ पे आपको भरना है, तो इसको आप क्या कीजिए कि यहाँ से कीजिए ऐसे भर लीजिए। कौन सा है? 29 का क, और क का कौन सा नंबर है? क का आपका चौथा नंबर है, ठीक है। और यहाँ पे भर लीजिएगा अमृतसर, अमृतसर, ठीक है। यहाँ पे अमृतसर भर लिए। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, वह स्थान जहाँ दिसंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। यहाँ पे याद रखिएगा दिसंबर 1920 का है ना, और कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था कलकत्ता में। कहाँ पे? कलकत्ता में, कलकत्ता, कलकत्ता में। अब देखिए आप कलकत्ता है कहाँ पे, कहाँ भरेंगे, तो देखिए ये है आपका पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता है। तो यहाँ से आप ऐसे कीजिएगा और 29 का क, ठीक है, और यहाँ पे पाँचवा नंबर है ना, इसका पाँचवा नंबर यहाँ पे कलकत्ता भर लीजिए, कलकत्ता, ठीक है। देखिए जैसे बता, देखिए 5 प्रश्न हो गए ना, देखिए 1 2 3 4 5, टोटल 5। तो एक मानचित्र पे आपको टोटल 5 प्रश्न भरना रहेगा, 2 मानचित्र मिलेंगे तो दोनों मानचित्र पे इस प्रकार से आपको भरना रहेगा, और जैसे भरें इसी प्रकार से भरते हैं तो पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, 29 का ख है, 5 प्रश्न हो गया। अब 29 का ख देखते हैं। यहाँ पे देखिए कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के दिए गए रेखा मानचित्र में चिन्ह द्वारा नाम सहित सही नाम के लिए 1/2 और सही स्थान के लिए 1/2 नंबर मिलने वाला है। टोटल ये भी प्रत्येक प्रश्न एक एक नंबर का रहेगा, पाँच पाँच प्रश्न है। पहला प्रश्न है कि गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा, इस चिन्ह के द्वारा आपको दिखाना है कि गेहूं का बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, ठीक है। तो देखिए गेहूं का जो बड़ा उत्पादक राज्य दो राज्य हैं, उसमें से दोनों में से कोई दिखा देंगे तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। एक होता है पंजाब है, एक क्या है पंजाब है, और एक क्या है आपका उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, ठीक है। दोनों में से कोई भी दिखा देंगे तो आपको पूरा नंबर मिलने वाला है। तो देखिए यहाँ पे आपका ये पंजाब है और ये उत्तर प्रदेश, दोनों में से कोई एक दिखाना है बोर्ड की एग्जाम में, ठीक है। चलिए हम पंजाब यहाँ पे दिखा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, 29 का ख है ना, कौन सा है 29 का ख है, ख का ये पहला नंबर का है, और यहाँ पे भर दीजिएगा पंजाब, क्या भरेंगे पंजाब, ठीक है। और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, डॉट के द्वारा ना, तो इस तरह करके ये गोला है तो गोला बना लीजिएगा, ये हो गया आपका, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिखाना है बोर्ड के एग्जाम में। अगला देखिए क्या है, काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य त्रिभुज चिन्ह द्वारा दिखाना है। कौन सा चिन्ह रहेगा, त्रिभुज। तो देखिए आपका काफ़ी का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य क्या है, कर्नाटक है ना, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा। देखिए ये जितने भी लिख रहे हैं आपको उत्तर पुस्तिका पर लिखना है ना, और यहाँ पे लिखिए कर्नाटक, कर्नाटक, कर्नाटक। अब देखिए भरना कैसे है, देखिए ये है आपका मुंबई, और मुंबई के नीचे देखेंगे मानचित्र पर तो यह है कर्नाटक, और ऐसे करके त्रिभुज बनाना है, देख लीजिए त्रिभुज के द्वारा है, हाँ त्रिभुज के द्वारा, तो इस तरह त्रिभुज बनाइएगा और गोला भरना तो इस तरह कर लीजिए। और यहाँ पे क्या लिखना है, 29 का ख, और ख कौन सा सेकेंड वाला है ना, सेकेंड नंबर है, और यहाँ भर लीजिए कर्नाटक, कर्नाटक, ठीक है। इस प्रकार से आपको दिखाना है। अगला देखिए, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य चिन्ह द्वारा दिखाना है। मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य गुजरात है। कौन सा है, गुजरात। अब देखिए गुजरात को मानचित्र में कैसे दिखाएंगे, तो देखिए आपका गुजरात ये है ना, तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, ये इस तरह दिखाना मानचित्र, इसको ऐसे करेंगे 29 का ख है, 29 का कौन सा नंबर है, ख है। और यहाँ पे तीसरा नंबर है। और यहाँ पे क्या दिखाएंगे आप, गुजरात। क्या भर लेंगे यहाँ पे, गुजरात भर लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से भरना है आपको। अगला प्रश्न देखिए कि उत्तर दक्षिण गलियारे का टर्मिनल स्टेशन चिन्ह द्वारा दिखाना है। तो उत्तर दक्षिण गलियारा दिखाना है, तो देखिए पहले ये पता होना चाहिए कि है कहाँ पे उत्तर दक्षिण गलियारा। ये पड़ता है आपका श्रीनगर। कहाँ पे है, श्रीनगर। और श्रीनगर किस में पड़ता है, तो जम्मू कश्मीर में। इसको याद रखिएगा, जम्मू कश्मीर में पड़ता है। कहाँ पे ये है, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। यहाँ पे पूरा देखिए सवाल, ये पड़ता है जम्मू कश्मीर में। अब देखिए मानचित्र में आप देखेंगे तो ये है आपका इधर वाला जम्मू कश्मीर। और किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, इस चिन्ह के द्वारा ना। तो देखिए आप पूरा ऐसे बड़ा सा गोला बना लीजिएगा और इधर कौन सा दिखाएंगे, 29 का ख। और ये कौन सा नंबर है, चौथा नंबर है ना, चौथा नंबर। और यहाँ पे भर लीजिएगा श्रीनगर, श्रीनगर, ठीक है। तो उत्तर दक्षिण गलियारा हो गया आपका श्रीनगर में। और लास्ट प्रश्न देखिए ये क्या है आपका, खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादन वाला राज्य वाई चिन्ह द्वारा दिखाना है ना। तो देखिए आपका खनिज तेल का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है, तो ये है आपका मुंबई। क्या है, मुंबई, ठीक है, मुंबई। कहाँ पे है, मुंबई। अब देखिए मुंबई कहाँ पे है, तो देखिए ये पूरा महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में देखिए यहाँ पे किस चिन्ह के द्वारा दिखाना है, वाई चिन्ह के द्वारा। तो इस प्रकार से आप वाई की तरह बना लीजिएगा और यहाँ पे इसको बाहर दिखा सकते हैं 29 का ख। और ये लास्ट प्रश्न है और यहाँ मुंबई लिख लीजिएगा, मुंबई, ठीक है। ये मुंबई और हाई भी लिख सकते हैं, मुंबई हाई, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से आप मानचित्र भरेंगे तो टोटल का देखिए 5 प्रश्न ये भरे हैं और एक मानचित्र था उस पर टोटल 5 प्रश्न भरे हैं। इस प्रकार से यदि बोर्ड के एग्जाम में भरते हैं तो टोटल 5 का 5 नंबर आपको मिल जाएगा। देखिए जितने भी सेट आपको सामाजिक विज्ञान के पेपर का हल करा रहे हैं, ठीक है, एक प्रकार का समझ लीजिए कि आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए वायरल प्रश्न है। जितने भी प्रश्न आप सभी को करा रहे हैं उतने प्रश्न आप कर लेते हैं तो आप बोर्ड के एग्जाम में आपको 100% की गारंटी देते हैं कि आप 95% लाने से कोई नहीं रोक सकता है। बस जितने प्रश्न करा रहे हैं उन सभी प्रश्नों को आप देखा कीजिए और उन प्रश्नों को आप प्रैक्टिस जरूर कीजिए। बहुविकल्पीय हुआ, मानचित्र वाला सवाल हुआ, लघु उत्तरीय हुआ, दीर्घ उत्तरीय हुआ, जितने भी प्रश्न हैं उन प्रश्नों को जरूर आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार से प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको जो वायरल पेपर है आप सभी को हल करा रहे हैं, उन सभी पेपरों का संपूर्ण हल आप देखा कीजिए और संपूर्ण पेपर को हल किया कीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए।